Hello friends, good morning to all of you. आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। Good morning to all of you. आप सभी लोगों का जुड़ने के लिए धन्यवाद है। मैं MUKULDEV आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। Good morning to all of you who have recently joined me. आप सभी लोगों का स्वागत कर रहा हूं जो लोग जुड़ रहे हैं मुझसे। उम्मीद कर रहा हूं मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही होगी। रितेश सिन्हा साहब गुड मॉर्निंग, खुशी दुबे साहब good morning. I hope so that कि मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही होगी। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही होगी। Good morning to all of you. Ritesh Sinha, Abhishek Tiwari, आप सर की Unacademy, good morning to all of you. आप सभी लोगों का जुड़ने के लिए धन्यवाद है। संगीता साहब, शिखा जायसवाल, अभिषेक तिवारी, गरिमा सिंह, पूजा, खुशी दुबे, रितेश सिन्हा, आप सब सर की Unacademy ऐप की क्लास क्यों नहीं अटेंड करते हैं? पता नहीं लोग क्यों नहीं अटेंड करते हैं। रितेश सिन्हा, यस सर, अभिषेक तिवारी, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज का कुल मिलाकर जो क्लास है वो बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। और देखिए, इंपॉर्टेंट क्लास का मतलब ये होता है हर क्लास इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन इस क्लास में अगर आप थोड़ा समझ नहीं पाएंगे, चीज़ों को ध्यान नहीं देंगे तो वो आपसे मिस हो जाएगी। मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रहा हूँ कि इस क्लास में हम लोग डिस्कस क्या करने जा रहे हैं। देखिए, डिस्कस करने जा रहे हैं एक तो कि जो हमारे कृषि मंत्री साहब हैं, नरेंद्र तोमर साहब हैं, उन्होंने कल जो है वो अंतर्राष्ट्रीय दलहन जो 10 फरवरी को था उसको लेकर उन्होंने रोम में स्थित संस्था है एफएओ, एफएओ को उन्होंने संबोधन किया है। और उसमें जो है अंतर्राष्ट्रीय दलहन विषय के संबोधन में उन्होंने कहा कि भारत जो है वो दलहन को लेके उत्पादक और उपभोक्ता दोनों बड़ा है विश्व का। दलहन को लेकर उन्होंने कहा कि भारत जो है दलहन के रूप में आत्मनिर्भर भी हो चुका है। इस तरह से उन्होंने कई वक्तव्य दिए हैं। उन्होंने अपने वक्तव्यों में दलहन को सस्टेनेबल डेवलपमेंट से जोड़ा है। मेरी बात को बहुत ध्यान से सब लोग सुनिएगा। तो उन्होंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट से भी जोड़ने का प्रयास किया है उसको, और कहा है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उस गोल में जो 17 गोल हैं उसमें जो पहला गोल है, जो दूसरा गोल है, जो पांचवा गोल है, जो आठवां गोल है, जो ग्यारहवां गोल है, तो कैसे दलहन उन गोलों को पूरा करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और भारत उसको कार्य कर रहा है। तो ये एक बड़ी चीज़ है, क्योंकि हो सकता है कि यूपी, UPSC लिंकेज फॉर्म पे जाती है तो इस तरह के सवाल पूछ ले, पहली बात। दूसरी बात देखिए, आ, कल जो है आ, हिंदू में आर्टिकल आया है और हिंदू में जो आर्टिकल है वो क्रिप्टो करेंसी पे आर्टिकल है। हिंदू में आर्टिकल है, 12 तारीख का आर्टिकल है, क्रिप्टो करेंसी के ऊपर आर्टिकल है। क्रिप्टो करेंसी अगर आप नहीं समझ पाएंगे कि क्रिप्टो करेंसी होती क्या है, क्रिप्टो करेंसी वर्क कैसे करती है, क्या भारत में क्रिप्टो करेंसी जो लीगल टेंडर है, देखिए लीगल टेंडर और लीगल टर्म दो अलग अलग चीजें हैं।
तो क्या लीगल टेंडर है कि नहीं है, तो ये समझना होगा। क्रिप्टो करेंसी को लेकर कि क्रिप्टो करेंसी वर्कआउट कैसे करती है, तो ये आज का ये टॉपिक है दूसरा। और तीसरा एक टॉपिक है दल बदल पर, क्योंकि नागालैंड पे, नागालैंड के जो विधायक हैं, सात विधायक थे, उनके ऊपर कुछ मामला है, तो इन तीनों पर मैं बातचीत करूंगा। अगर थोड़ी भी क्लास आप मिस करेंगे स्टार्टिंग से ही तो प्रॉब्लम ये होगी कि वो क्लास को आप इंटरकनेक्ट नहीं कर पाएंगे। और कल मैंने देशद्रोह के ऊपर, जो देशद्रोह आजकल भारत में बड़ा प्रचलन में है कि किसी को भी सेडिशन लॉ के अंतर्गत कर दिया जाता है, कल देशद्रोह पे मैंने बातचीत की है, वो क्लास ऐप पे पड़ी हुई है। मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, क्योंकि देखिएगा आज नहीं तो कल देशद्रोह पे क्वेश्चन जरूर UPSC मेंस में या पीटी में जरूर पूछ लेगी। और खासकर आर्टिकल जो 124 ए है उसको आर्टिकल 124 ए को आर्टिकल 19(2 से और 19 से जोड़कर पूछ लेगी, तो इसलिए वो दोनों इंपॉर्टेंट हैं। एक इंपॉर्टेंट एक्ट है अनलॉफुल प्रिवेंशन एक्टिविटीज 2019, प्लीज आप लोग उसको देख लीजिएगा क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है अनलॉफुल प्रिवेंशन एक्टिविटीज, तो वहां से भी सवाल आने की संभावनाएं हैं। तो ये सब कुछ है, ये सारी चीजें हैं। इंडिया में क्रिप्टो करेंसी लीगल टेंडर नहीं है, बट सर बैन भी नहीं है। हाँ तृप्ति पांडे, अब यही तो सवाल है, यही तो सवाल है, इसी सवाल का तो जवाब मैं दूंगा आप लोगों को कि लीगल टेंडर का मतलब क्या होता है और कोई चीज जो करेंसी होती है वो कैसे वर्कआउट करती है। अगर लीगल पूछेगा तृप्ति, या मैं अपनी पूरी क्लास को बताना चाहता हूं, लीगल पूछेगा तो इंडिया में क्रिप्टो करेंसी लीगल है, यस, लेकिन लीगल टेंडर नहीं है, ये नो होगा। अगर पूछ लेगा UPSC की is it legal in crypto currency, yes the crypto currency is legal in India but it is not a legal tender in India. तो यही तो समझना है कि लीगल क्या होता है, लीगल क्या होता है। इन्हीं सारे सवालों का जवाब लेकर मैं आया हूं। आप सभी लोग जो है प्लीज क्लास में बने रहिएगा। मैं देखता हूं लोग आते हैं चले जाते हैं। प्लीज तृप्ति, मैं उम्मीद करता हूं कि जो क्लासेस मेरी हैं उसको तुम ऐप पे भी किया करो बेटा, ऐप पे भी किया करो। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं crack UPSC CSE GS India largest learning platform में। आज का दिन बड़ा पावन है और आज के पावन दिन को आप सभी युवा जो है वो तो जानते ही होंगे कि आज का पावन दिन किस लिए मैं पावन कह रहा हूँ। बड़ा ही पावन दिन है आज जो है, तो मैं ज़्यादा आप लोगों को <coughs> बोर नहीं करूंगा, लेकिन टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग रहेगा कि आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। डेली लाइव क्लासेस में structure courses, live test quizzes, unlimited access सभी कुछ मिलता है आपको Unacademy के लर्निंग ऐप पे। जो लोग भी मुझसे जुड़ना चाहते हैं, देखिए टेलीग्राम का चैनल ये है जिसपे मैं अभी क्लास खत्म होने के बाद ही आपको भेज दूंगा कि मैंने जो पढ़ाया है वो क्या है। दूसरा देखिए, ये Unacademy का ऐप है, जिन लोगों को ढूंढने में मुश्किल होती है ये प्लीज नोट कर लें, या जब आप अपनी क्लास खत्म करेंगे तो मेरे वीडियो के नीचे लिंक दिया हुआ है, उस लिंक को जैसे ही आप टच करेंगे तो आप सीधे जो है ऐप अगर आपके फ़ोन में डाउनलोड होगा तो आप मुझे खोल सकते हैं या वहां पर आप जा सकते हैं।
वहां पर जाके आप क्लासेस देख सकते हैं कि कल राजद्रोह पे क्लास हुई है। आज चार बजे क्लास, अभी से मैं बता दे रहा हूं, क्लास चार बजे जो है वो finance commission second part, finance commission second part, और जो सेकंड पार्ट की क्लास है वो खासकर लोकल बॉडीज को लेकर है, पंचायत की लोकल बॉडीज को लेकर है और नगर पालिका की लोकल बॉडीज को। फाइनेंस कमीशन चाहता क्या है कि पंचायत और नगर पालिका कैसे वर्कआउट करे, तो इसको लेकर ये क्लासेस हैं। तो फाइनेंस कमीशन सेकंड पार्ट हम लोग आज करेंगे, ये क्लासेस होंगी। चलते हैं, तो ये प्लीज अगर जिसको लगता है कि ये करना चाहिए तो यहां पर कर ले। फाइनेंस कमीशन वाली क्लास जरूर से कर लीजिएगा, और जिसको मतलब आज नया जो है जो करना चाहता है तो पहले वो वाली क्लास जरूर से देख लीजिएगा, फाइनेंस कमीशन पार्ट वन। यहां पर देखिए टॉप एजुकेटर्स हैं, सुदर्शन गुजर साहब हैं, मुदित गुप्ता साहब हैं, अमन शर्मा साहब, दीपांशु सिंह साहब, रोमन सैनी साहब, आशीष मलिक साहब, बेहतरीन टीचर्स का पूल है। और आप यकीन मानिए, मैं ही मैं ज्योग्राफी अकेले नहीं पढ़ाता, या मैं इकोनॉमिक्स अकेले नहीं पढ़ाता, या मैं करंट अफेयर्स अकेले नहीं पढ़ाता। Unacademy अपने आप में एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको पूल देता है, आपको अपनी चॉइसेस के अंदर आपको मतलब वेरिएशंस देता है कि आप जिससे चाहें उससे जुड़ सकें। इस तरह का प्लेटफॉर्म देने वाला Unacademy अपने आप में इकलौता प्लेटफॉर्म है और आप इसकी उपयोगिता समझ सकते हैं। यहाँ पर तमाम कोर्सेस या तमाम सिलेबस शुरू हो रहे हैं। देखिए अभी भी प्लस या आइकॉनिक कोर्सेस में आप जाएं तो बारह महीने की फीस फोर्टी नाइन थाउजेंड है और आप मेरा कोड यूज करके, MUKULDEV मेरा कोड है, आप इसको यूज करके दस दस परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। चौबीस महीने का बहत्तर हज़ार है और यहाँ पर आपको चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये देने होंगे। अगर आप आइकॉनिक कोर्सेज की बात करें तो आइकॉनिक कोर्सेज में आपको सिक्सटी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, यहाँ पर बासठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये देना पड़ेगा। एक लाख सात हज़ार रुपये है, यहाँ पर आपको नाइन्टी सिक्स थाउजेंड जो है समथिंग रुपीज देना पड़ेगा। MUKULDEV मेरा कोड यूज कर सकते हैं। आइकॉनिक क्यों अच्छा है? क्योंकि पर्सनल कोच है, स्ट्रक्चर शेड्यूल है, daily mains question answer practice है, स्टडी प्लानर है, पर्सनलाइज फीडबैक है। ये सारी सुविधाएं आपको आइकॉनिक के प्लेटफॉर्म पर मिलती हैं। यहां पर अगर आप ऑप्शनल भी चुनना चाहते हैं तो ऑप्शनल में भी बहुत सारी वेराइटीज हैं, बहुत सारा है। आप एक बार कोर्स लेके आप पढ़ लीजिए। मान लीजिए आप एक महीना पढ़े, आपको लगा कि पॉलिटी अच्छा नहीं है या पॉलिटी पॉलिटिकल साइंस आप नहीं लेना चाहते हैं, तो आप वहां चेंज करने का ऑप्शन है, आप दूसरे टीचर से जा सकते हैं। मान लीजिए दो ज्योग्राफी का ऑप्शनल पढ़ा रहे हैं तो आप दोनों टीचर्स से आप अपने अपने को राफ्ता कर सकते हैं, रूबरू कर सकते हैं, आप उनसे इत्तेफाक रख सकते हैं, उनसे चीज़ों से डिस्कस कर सकते हैं। तो इस तरह की सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर मिलती हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जिसको भी करना है वो कर ले। देखिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि आफ्टर अट्ठाईस फरवरी अट्ठाईस फरवरी तक आपको दस परसेंट जो ऑफ मेरे कोड पे मिल रहा है या जो भी टीचर्स हैं उनके कोड पे जो ऑफ मिल रहा है, ये ऑफ जो है वो पाँच परसेंट हो जाएगा, जिससे ये कम से कम फीस जो है दो ढाई हज़ार रुपये बढ़ जाएगी। तो ऐसे में मैं आपसे आशा और उम्मीद करता हूं कि प्लीज़ आप इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलते हैं यहाँ पर <clears throat> चलते हैं थोड़ा सा अब सभी लोगों से आ, मैं उम्मीद करता हूं, पिंकी मिश्रा डिप्लोमेटिक जी, आ, पिंकी मिश्रा कुछ कहना चाह रही हैं। डिप्लोमेटिक किस बात में डिप्लोमेटिक बेटा? Good morning Pinki Mishra, good morning बेटा। चलते हैं आ, चलते हैं यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ एमएलएज। देखिए मामला क्या है, मैं आपको पहले एक मामला समझा देता हूं और हमको पढ़ना क्या है। तो बेसिकली जो हमको पढ़ना है वो दल बदल पढ़ना है। यहाँ पर मामला ये होता है कि देखिएगा, असल में 2019 में चुनाव होता है, 2019 का मामला है ये। 2019 में चुनाव होता है और 2019 में चुनाव जो होता है उसमें कांग्रेस के उम्मीदवार या समर्थन जो है वो नागा पीपल फ्रंट एक वहां पार्टी है नागालैंड में, नागालैंड की एक नागा पीपल फ्रंट पार्टी है, मैं लिख देता हूं फ्रंट पार्टी है। वहां नागालैंड में 60 सदस्यीय विधानसभा है, 60 पीपल्स वहां पे रहते हैं विधानसभा में, मतलब वो चुन के आते हैं। इसमें जो नागा पीपल फ्रंट के लोग होते हैं वो उसमें से सात लोग क्या करते हैं, सात लोग अपने आप को जो है वो लोकसभा के चुनाव में अपने पार्टी के विप का उल्लंघन करते हैं। उनका पार्टी किसी और को सपोर्ट करती है, लेकिन ये सात लोग जो नागा पीपल फ्रंट के लोग हैं वो लोग वहां से निकल कर आते हैं और किसका सपोर्ट करते हैं, कांग्रेस के उम्मीदवार का सपोर्ट करते हैं। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं ये पार्टी के विप का उल्लंघन है और अगर ऐसे में पार्टी के विप का उल्लंघन किया जाता है तो ऐसा माना जाता है कि सदस्य की जो जो सदन में सदस्य की निरर्तता है वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो कुल मिलाकर मामला ये है। अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको ढंग से समझा देता हूं कि क्या मामला, मैंने आपको बता दिया कि क्या है। यहां जो नागा पीपल्स फ्रंट है उसमें साठ सदस्यीय जो है नागालैंड की विधानसभा है। इस नागालैंड की विधानसभा में ये कहा गया कि इन जो सात सदस्यों को, इनको क्या करिए, इनको दूर रखिए, और इसी पर मामला चल रहा है। इसी पे कहीं ना कहीं कल जो है कोहिमा पीठ ने भी अपना फैसला अभी सुरक्षित रखा है, कुछ को उसने रिजेक्ट कर दिया है और कुछ फैसला उसने सुरक्षित रखा है, तो जिसपे अभी वो डिसीजन देगा। अब हम लोगों को थोड़ा सा ये समझना है कि कुल मिलाकर क्या होता है, ये दलबदल में क्या क्या चीजें शामिल होती हैं। देखिए दल बदल विरोधी कानून को थोड़ा सा मैं आप सभी लोगों को समझा देता हूं होता क्या है, या दल बदल जो दल बदल विरोधी कानून आया, इस विरोधी कानून में क्या क्या चीजें थी, थोड़ा सा अगर आप लोग ढंग से समझने की कोशिश करेंगे तो मैं थोड़ा सा आपको पृष्ठभूमि की तरफ लेके चलने का प्रयास करता हूं। पृष्ठभूमि का मतलब होता है कि पिछले कई चीजों को मैं थोड़ा सा यहां पे कनेक्ट कर देने की कोशिश करता हूं आपके लिए। देखिए होता क्या है कि जो भारतीय राजनीति है, जो इंडियन पॉलिटिक्स है, इंडियन पॉलिटिक्स जो है वो जैसे चल रही है एज it is चलती है, लेकिन 1950 से लेके 1960 का दशक तो बड़ा अच्छा रहता है। लेकिन ये होता है कि 1950-60 के बाद जब 10 साल आप चल चुके होते हैं, उसके बाद भारतीय राजनीति में धीरे धीरे गिरावट देखने को मिलती है और बहुत सारी ऐसी यथास्थितियां देखने को मिलती हैं जो भारतीय राजनीति में जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन या निर्माण करने वाले लोग थे उन्होंने कल्पना उस बात की नहीं कर रखी थी। वो ये देखते हैं कि उन्नीस सौ सड़सठ में एक घटना घटती है कि उन्नीस सौ सड़सठ में विधानसभा का चुनाव होता है हरियाणा का, खासकर हरियाणा का।
और उसी के साथ साथ और स्टेट्स में भी होता है। हरियाणा उन्नीस सौ सड़सठ में चुनाव होता है और इस चुनाव में एक व्यक्ति जो होता है, मतलब एक पर्सन है जो कि विधानसभा का सदस्य चुन के आता है। ये विधानसभा का सदस्य चुन के आते हैं और ये एक दिन में, वन डे में, ये तीन बार पार्टी बदल देते हैं। चुन के किसी और पार्टी से आते हैं और दिन में तीन बार, मतलब अगर मॉर्निंग में किसी और पार्टी में है, ये चुन के आए किसी और पार्टी से, मॉर्निंग में किसी और पार्टी में है, आफ्टरनून में किसी और पार्टी में है और इवनिंग में किसी और पार्टी में चले गए। तो ये एक घटना देखने को मिलती है। और साथ में एक घटना और देखने को मिलती है कि कम से कम वहां पर जब उन्नीस सौ सड़सठ का चुनाव विधानसभा का कई राज्यों में हुआ रहता है तो उन राज्यों में यह पाया जाता है कि जो भी सदस्य चुन के आए हैं वो चुन के आते हैं किसी अलग पार्टी के सिंबल पे, मान लीजिए पंजे के निशान पे चुन के आए कांग्रेस पे, और जब चुन के आए तो उन्होंने क्या किया कि सदन में उनको उनको लोगों ने इसलिए भेजा क्योंकि वो कांग्रेस के सिंबल पे थे, लेकिन वो आते हैं और जिन जनता ने उनको कांग्रेस के सिंबल पर चुना था वो आते हैं और जनता के उस मैंडेट के खिलाफ काम करते हैं और तुरंत अपना सिंबल क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं और वहां पर किसी और सिंबल में चले जाते हैं। तो इस तरह से ये पाया जाता है three times in one day in Haryana. Yes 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 Pinky Mishra. तो यहां पर प्रॉब्लम क्या होती है, यहां पर प्रॉब्लम ये होता है कि कहीं ना कहीं जो भारतीय राजनीति है, अगर आप देखेंगे तो जो भारतीय इंडियन पॉलिटिक्स है उसमें क्या पैदा होती है, उसमें इंस्टेबिलिटी पैदा हो जाती है। पहली बात की इंस्टेबिलिटी पैदा होती है, दूसरी बात मैंडेट के खिलाफ होता है। मान लीजिए मुझको चुना गया पढ़ाने के लिए करंट अफेयर्स और मैं पढ़ा रहा हूं, पता चला जो है फिजिक्स, या मैं पढ़ा रहा हूं बायो, या मैं पढ़ा रहा हूं नीट, तो ये मैंडेट के खिलाफ होगा, ये आपकी भावना के खिलाफ होगा। मैं अगर आऊं और पता चला कि मैं जो है आपको नीट की पढ़ाई पढ़ाने लगूं तो ये मैंडेट के खिलाफ होगा, मतलब जिस काम के लिए Unacademy ने मुझको चुना है उस काम को मैं परफॉर्म नहीं कर रहा हूं। यही देखने को मिला कि भारतीय राजनीति में अस्थिरता पैदा हो रही है, भारतीय राजनीति में गिरावट पैदा हो रही है, और जिन लोगों ने आशा और उम्मीद के साथ आपको सदन में चुनकर भेजा था कि आप उनकी आवाज उठाएंगे और इस पार्टी के सिंबल पर आप उनके साथ रहेंगे, वहां पर यह देखा गया कि आपने अपनी निजी लोलुपता के कारण या निजी स्वार्थ के कारण या पैसे के कारण या किन्हीं और मजबूरियों के कारण आपने अपने पार्टी सिंबल को ही क्या कर दिया, बदल दिया। तो इसको लेकर वहां तत्कालीन जो भी गवर्नमेंट्स थी वो मंथन कर रही थी और 1960 सड़सठ के बाद ये मंथन बढ़ता चला गया। चूंकि ये प्रवृत्तियां बहुत बढ़ती चली गईं, इन प्रवृत्तियों के बढ़ते जाने के कारण 1985 में 1985 आते आते जो राजीव गांधी की तत्कालीन सरकार थी उसने जो है दसवीं अनुसूची जोड़ा, उसने टेंथ जो है अनुसूची जोड़ा और इस टेंथ अनुसूची में उसने जो है दल बदल विरोधी कानून पैदा किया। दल बदल दल बदल विरोधी कानून जो है उन्होंने लाया कि दल बदल विरोधी कानून लाया गया, इसलिए लाया गया ताकि इस तरह की गतिविधियों को रोका जा सके, या इस इस तरह से नहीं हो सकता कि आप चुन के आए, आप पार्टी के लोगों को न माने, आप चुन के आए आप वोट किसी और को कर दें, आप चुन के आए पार्टी की गतिविधियों के खिलाफ काम करें। तो इन सभी चीजों से बचने के लिए राजीव गांधी के समय में उन्नीस में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई और इस दसवीं अनुसूची में क्या किया गया, 1985 में बावनवां संविधान संशोधन फिर से किया गया और बावनवां संविधान संशोधन के माध्यम से कुछ आर्टिकल्स में परिवर्तन किया गया, जिसमें 101 है, 102 है, 190 है और 191, इन सब में परिवर्तन किया गया। इस तरह से भारतीय राजनीति को बचाने की कोशिश की गई है। तो यहां तक की उम्मीद करता हूं मैं समझ में आया होगा। और मैं आपको और अच्छे से थोड़ा सा बता देता हूं कि जो उन्नीस सौ सड़सठ में हरियाणा में घटना हुई थी वो गया लाल ने की थी। गया लाल आज सवेरे किसी और पार्टी में थे, दोपहर में किसी और, और आ, शाम को किसी और पार्टी में थे। तो इसीलिए कहा गया कि आया राम गया राम, राजनीति में कोई चीज स्थिर नहीं होती, आया राम गया राम का नारा दे दिया गया। भारतीय राजनीति को इन चीजों से बचाना था और इन्हीं चीजों से बचाने के लिए इन्हीं चीजों से बचाने के लिए भारतीय राजनीति में किया क्या गया, भारतीय राजनीति में दल बिदल विरोधी कानून जो है वो लाया गया। अब थोड़ा सा मेरी बात को समझने का प्रयास करिएगा। कल जब ये कोहिमा में मामला उठता है और ये कहा जाता है कि इन्होंने पार्टी विप का उल्लंघन किया था, तो जरा समझिएगा कि पार्टी विप का उल्लंघन का क्या मामला होता है। पार्टी जब कोई बात कहती है, मान लीजिए पार्टी ने किसी बात को लेकर विप जारी कर दिया, विप जारी का मतलब होता है कि उसने एक निर्देश जारी करती है, और अगर कोई भी पार्टी का सदस्य, चूंकि पार्टी का सदस्य मतलब पार्टी के सिंबल पे चुन के आने वाला व्यक्ति वो पार्टी का सदस्य होगा विधानसभा में, अगर वो विप का उल्लंघन करता है, उन निर्देशों का उल्लंघन करता है पार्टी का, तो ऐसा माना जाता है कि उसकी सदस्यता को क्या किया जाएगा, डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैं डिस्कस कर देता हूं आपके लिए कि आप किस आधार पर निरर्हता माना जाएगा या आपको किस आधार पर डिस्क्वालीफाई माना जा सकता है। तो मैं आपके लिए दो तीन पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स को बता देता हूं और सभी लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने घर पे जाकर जो लक्ष्मीकांत की किताब है उसमें एंटी डिफेक्शन लॉ को जरूर से पढ़ लीजिएगा। क्यों? क्योंकि मुझे ये उम्मीद है कि देखिए, मैं जो भी पॉलिटी के सेक्शंस को डिस्कस कर रहा हूं, मुझे ये पूरी उम्मीद है कि आने वाले कल में जब एग्जाम हॉल में आप बैठेंगे तो जरूर से वहां से सवाल देखने को मिलेगा। अगर आप निरर्हता या डिस्क्वालीफाई को देखेंगे तो यह कहा गया कि आप कब किसी भी सदस्य को डिस्क्वालीफाई मानेंगे। मान लीजिए एक उन्होंने कहा कि अगर मान लीजिए मैं, जैसे मैं MUKULDEV हूं, मैं MUKULDEV हूं और मैं कांग्रेस की पार्टी पे चुन के आया, कांग्रेस की सिंबल पे चुन के आया, और जब मैं चुन के आया तो उसके चुनने के आने के बाद मैंने अपने क्या किया, मैंने राजनीतिक दल की सदस्यता छोड़ दी। मान लीजिए मैंने कांग्रेस की सिंबल पे चुन के आने के बाद मैंने कांग्रेस की अगर सदस्यता छोड़ दी, मैंने ये कह दिया कि मैं कांग्रेस का सदस्य नहीं हूं, मैंने कांग्रेस की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया हो, तो मैं क्या होऊंगा, मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा, मैं विधानसभा में मेरे, मेरा डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा। पहली बात याद रखिएगा।
दूसरी बात यह याद रखिएगा कि अगर सदन में कोई राजनीतिक दल के निर्देशों के विपरीत मत देता है, मान लीजिए मैं मुकुल हूं, मैं फिर से कांग्रेस के सिंबल पे चुन के आया हूं और कांग्रेस ने मुझसे कहा, कांग्रेस की पार्टी ने कहा कि आपको सदन में इस मामले में कांग्रेस का साथ देना है या आपको मतदान में विपक्ष में मतदान देना है। मैंने अपनी कांग्रेस पार्टी का क्या किया, विप का उल्लंघन कर दिया, मैंने उनकी बातों को नहीं माना, तो भी मैं क्या हो जाऊंगा, तो भी मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा। यहां पर यह कहा गया कि आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, लेकिन अगर आपने क्षमादान मांग लिया हो, अपनी पार्टी को क्षमादान मांगा हो कि मुझे माफ कर दीजिए, और अगर ऐसा क्षमादान मैं नहीं मांगता हूं, पंद्रह दिनों के भीतर मुझे मांगना होगा। पंद्रह दिनों के भीतर अगर घटना घटने के बाद मैंने नहीं मांगी और उन्होंने मैंने नहीं मांगा या उनकी तरफ से मुझे नहीं दिया गया, तो क्या हो जाएगा, मैं पार्टी की सदस्यता से क्या हो जाऊंगा, पार्टी की सदस्यता से मुझे निकाल दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर यह हो गया डिस्क्वालीफाई का मैटर। लेकिन यह तो पार्टी के सदस्यों का मैटर है। एक मैटर होता है निर्दलीय, क्योंकि भारतीय राजनीति में अगर देखा जाए तो भारतीय राजनीति में सिर्फ देखिए एक कुछ लोग पार्टी के सिंबल पे जीत के आते हैं। देखिए भारतीय राजनीति में इलेक्शन में कैसे लोग आते हैं, एक तो कुछ लोग पार्टी के सिंबल पे जीत के आते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कहीं ना कहीं निर्दलीय होते हैं, वो किसी दल से चुनाव नहीं लड़ते हैं, निर्दल होते हैं, तो वो निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको नॉमिनेशन किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है। इस तरह के तीन तरह के लोग भारतीय चुनाव से चुनकर सदन के विधानसभा में या लोकसभा में पहुंचते हैं, या लोकसभा में या राज्यसभा में। चूंकि लोकसभा में भी कहीं न कहीं ना कहीं राष्ट्रपति कुछ लोगों को नॉमिनेट करता है, राज्यसभा में करता है, निर्दलीय भी चुन के आते हैं और पार्टी से भी चुन के आते हैं। पार्टी के लोगों के लिए डिस्क्वालीफाइंग का यह हो गया कि अगर मैंने पार्टी की बात नहीं मानी तो मुझे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, या मैं पार्टी के सिंबल पे चुन के आया और मैंने कहा कि मैंने उसकी सदस्यता छोड़ दी तो भी मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा। लेकिन निर्दलीय अगर कोई व्यक्ति होगा, मान लीजिए मैं एग्जांपल ले लेता हूं अपने क्लास में अभिषेक तिवारी का। अभिषेक तिवारी साहब अपने विधानसभा क्षेत्र से निर्दलीय चुनाव लड़े और निर्दलीय चुनाव लड़कर वो जीते हैं, निर्दलीय चुनाव लड़कर वो आए, और जब वह निर्दलीय चुनाव लड़कर आए हैं उसके बाद उन्होंने क्या किया कि जैसे मान लीजिए वो अभिषेक तिवारी साहब निर्दलीय चुनाव लड़के आए और सदन में आने के बाद मान लीजिए उन्होंने बीजेपी की सदस्यता ले ली, तो जब वो बीजेपी की सदस्यता लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये डिस्क्वालीफाई नेचर में हो जाएंगे। क्यों ऐसा किया गया? क्योंकि देखिए इनको जो मैंडेट मिला था अभिषेक तिवारी को, जो इनकी विधानसभा के लोगों ने इनको चुनकर भेजा था, वह दल के आधार पर नहीं चुना था, वह इनके निर्दल के कैरेक्टर पे था कि आप किसी दल की व्यवस्था से नहीं होंगे, और इन्होंने उस मैंडेट के खिलाफ जाकर सदन में ही जाते ही इन्होंने बीजेपी की सदस्यता कर ली, तो इसलिए इनको भी डिस्क्वालीफाई करने की व्यवस्था जो है वहां पर की गई है। तो निर्दलीय सदस्य कब होगा? जो बिना किसी राजनीतिक दल का उम्मीदवार होता है या चुनाव जीता हो। किसी सदन की सदस्यता का निरख हो जाएगा यदि वह चुनाव के बाद किसी राजनीतिक दल की सदस्यता धारण करता है। अगर अभिषेक तिवारी ने सदस्यता धारण की तो वो हो जाएंगे। अब ये दूसरा मैंने आपको बता दिया। थर्ड याद रखिएगा कैरेक्टर नॉमिनेट का। नॉमिनेट का मतलब होता है जिन लोगों को चुना गया हो, किसके द्वारा, या तो प्रेसिडेंट के द्वारा या तो राज्यपाल के द्वारा।
अगर प्रेसिडेंट और राज्यपाल के द्वारा जो चुने हुए व्यक्ति होंगे, जरा समझने का प्रयास करिएगा, अगर वो सदन में चुन के आते हैं और वह सदन में चुन के आने के बाद पता चला कि मान लीजिए आज चुन के आए हैं, मैं आज की डेट ले लेता हूं चौदह फरवरी, चौदह फरवरी को चुन के आ रहे हैं और चुन के आके सदन में उन्होंने सदस्यता ग्रहण कर ली, शपथ ग्रहण समारोह हो गया उनका, उनको आ, मतलब एक ओथ लेना होता है, ओथ लेने के बाद चाहे विधानसभा में जाएंगे चाहे लोकसभा में जाएंगे, ओथ लेना होता है। ओथ उन्होंने ले लिया, उन्होंने शपथ ले ली और अब वो सदन के सदस्य हो गए। चौदह फरवरी से ले लें, फरवरी से ले लें और फरवरी से छह महीना हम आगे बढ़ जाएं। फरवरी से छह महीना आगे का मतलब है कि मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। अगर हम अगस्त तक देख लें, चौदह फरवरी अगस्त तक, तो छह महीने का दिन है। इस छह महीने में पता चला जो नॉमिनेट होके आया है, नॉमिनेट में मैं निगम भारती का नाम ले लेता हूं कि निगम भारती साहब हैं, ये नॉमिनेट होके आए, इन्होंने चौदह फरवरी का नॉमिनेशन हुआ, ये चुनाव जीत गए, इन्होंने शपथ ले लिया। अब ये शपथ लेने के बाद छह महीने के भीतर इन्होंने क्या किया, ये किसी पार्टी के सदस्य बन गए। मान लीजिए इनको अच्छा लगा कि चलिए सर हम लोग पार्टी का सदस्य बन जाते हैं, और ये किसी पार्टी का सदस्य, मान लीजिए मैं कहता हूं कि ये बीजेपी के सदस्य बन गए या कांग्रेस के सदस्य मान लीजिए बन गए। तो चूंकि इनका तो नॉमिनेशन क्या हुआ था, इनको नॉमिनेट किया गया था, इनको इनके विशिष्ट कार्यों का उल्लेख करते हुए या किसी क्षेत्र में विशिष्ट थे उन क्षेत्रों का उल्लेख करते हुए प्रेसिडेंट ने या फिर राज्यपाल ने इनको नॉमिनेट किया था, न कि ये यहां कर आकर किसी राजनीतिक दल का हिस्सा बनने के लिए। तो फिर ये उस भावना के खिलाफ जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर अगर दल बदल को देखा जाए तो दल बदल क्या किया, दल बदल कानून जो उन्नीस सौ पचासी में बावनवां संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया, उसमें राजीव गांधी सरकार ने जो भावना थी, जो संविधान को बनाने की भावना थी, जो संविधान में विधानसभा और लोकसभा को बनाने की भावना थी, उस भावना को कहीं ना कहीं ख्याल रखने का प्रयास किया गया। और यह किया गया कि जो मैंडेट होगा उस मैंडेट के खिलाफ अगर वह विधानसभा का सदस्य या लोकसभा का सदस्य जाता है तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम जो है कहीं ना कहीं डिस्क्वालीफाई करेंगे। चाहे वो पार्टी मेंबर के रूप में अगर करे तो भी उसको डिस्क्वालीफाई करेंगे। अगर वह निर्दलीय के रूप में पता चला उसको दल, किसी दल से चुनाव नहीं लड़ा और उसको लोगों ने जिता के भेजा और वहां जाते ही वहां पर सदन में किसी दल का सदस्य बन गया तो भी उसको करेंगे। और अगर वह नॉमिनेट हुआ है, किसी सदन का नाम निर्देशित सदस्य अगर उस सदन की सदस्यता के लिए अयोग्य हो जाएगा यदि वह उस सदन में अपना स्थान ग्रहण करने के छह माह छह माह बाद किसी राजनीतिक दल की सदस्यता ग्रहण कर लेता हो, तो इसलिए वहां पर वह चीजें क्या हो जाएगा, कुल मिलाकर उसको वहां पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। जो यहां पर नागालैंड पीपल फ्रंट के द्वारा कहा गया, नागालैंड पीपल फ्रंट के द्वारा यही बात कही गई। उन्होंने कहा कि दो हज़ार उन्नीस में नागालैंड पीपल फ्रंट के जो सात विधायक थे उन सातों विधायक को अब डिस्क्वालीफाई कर दीजिए। क्यों कर दीजिए, उन्होंने आधार क्या बताया, उन्होंने कहा सीधे उन्होंने पार्टी विप का उल्लंघन किया है, पार्टी ने मना किया था लेकिन फिर भी उन लोगों, उन लोगों ने क्या किया, दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा के चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के उम्मीदवार को क्या किया, हेल्प आउट किया था।
और इस हेल्प के आधार पर इनको क्या है, इनको पार्टी सदस्यता से निकाल दीजिए, इनको इनका निरर्था को कर दीजिए। ये कुल मिलाकर मैंने आपको पूरी की पूरी कहानी और पूरी की पूरी घटना बता दी। लेकिन इस घटना के आगे भी बहुत सारी चीजें हैं, मैं आप सभी लोगों से उम्मीद करता हूं। देखिए सिर्फ यही नहीं है, दल बदल में यही नहीं है, दल बदल में एक चीज और है। एक होता है निर्धारण, निर्धारण अधिकारी। निर्धारण अधिकारी का मतलब होता है इस मामले में कौन निर्धारित करेगा, कौन देखेगा कि चीजें सही जा रही हैं या नहीं जा रही हैं। तो जो आपका पीठासीन अधिकारी होगा, चाहे वह लोकसभा का हो, चाहे वह राज्यसभा का हो, चाहे वह विधानसभा का हो, जो पीठासीन अधिकारी होगा वो निरर्थता संबंधी प्रश्नों का निर्णय सदन का अध्यक्ष करता है या पीठासीन अधिकारी करेगा। जो भी सदन का अध्यक्ष होगा वो करेगा। और पहले इसके क्या कहा गया कि सदन का जो अध्यक्ष होगा, मान लीजिए ओम प्रकाश बिरला साहब हैं, इन्होंने इसकी निरर्थता पे क्वेश्चन, मतलब इन्होंने कहा कि ये सही है ये गलत है। तो पहले क्या था कि ये क्वेश्चनेबल नहीं था, ये न मतलब सुप्रीम कोर्ट में इस बात को क्वेश्चन नहीं किया जा सकता था। लेकिन बाद में क्या किया गया, इस प्रावधान को खत्म किया गया और अब अगर निरर्थता संबंधी कोई सवाल उठता है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, उसको हम ले जाकर क्वेश्चन मार्क उठा सकते हैं। इसीलिए थोड़ा सा इन सभी कानूनों को प्लीज आप लोग जाकर, आप लोग जो है, मैं सभी लोगों से विनम्र निवेदन करता हूं कि जाकर जरूर से पढ़ लीजिएगा, जाके जरूर से अपने लक्ष्मीकांत में इन चीजों को पढ़ लीजिएगा। मोटी मोटी जितनी बातें थी, ये कानून किस भावना के तहत लाया गया, कैसे इस कानून से मैंडेट बनाने की बातचीत की जा रही है, कैसे स्वस्थ लोकतंत्र में, चूंकि देखिए स्वस्थ लोकतंत्र में जनता के मतों को चुनौती देने के लिए नहीं बनाया गया था सदस्यों को, जनता के जो मत हैं उनको क्या है, उनको रखने के लिए बनाया गया है। यहां पर जनता का मत, जनता ने मत दिया कि आप पार्टी के सिंबल पे चुनाव लड़े और आपको पार्टी का मत दे दिया कि ठीक है आप करिए जाकर, और आपने क्या किया, आपने जनता के मतों के खिलाफ गए। तो इसीलिए दल बदल विरोधी कानून लाया। तो इसलिए मतलब क्या है, लोकतंत्र की नींव को मजबूत करने के लिए दल विरोधी कानून जो लाया गया, इसको थोड़ा सा आप लोग जाकर पढ़ लीजिएगा। मैंने मोटी मोटी जितनी उसकी बातें थी मैंने आपको बता दी। अब मैं सवाल ले लेता हूं, कुछ सवाल होंगे मैं सबका ले लेता हूं, सबका सवाल ले लेता हूं। यहां पर कुछ लोगों का सवाल है, प्रिंकी मिश्रा ने पूछा है, sir what should had been done in politics was not being done. Pinky Mishra, ये तो बड़ा अजीब सा एक क्वेश्चन है कि what should had been done in politics was not being done. क्या किया जाए पॉलिटिक्स में जो न किया जाए। पॉलिटिक्स में आप सही लोगों का चुनाव ही, ही करिए, यही किया जा सकता है, इससे ज्यादा करने की कोई जरूरत नहीं है। आरती यादव ने लिखा है कि सर पुलवामा अटैक का आज ब्लैक डे है। हाँ बेटा ब्लैक डे है, ठीक है। अभिषेक तिवारी का गाइडलाइन ठीक है। Tinku Kumar, creative colony, good morning sir, late हो गया हूं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा सा, विशाल जायसवाल साहब ने कहा सर थोड़ा सा स्लो रखो, ठीक है विशाल जायसवाल साहब मैं थोड़ा सा स्लो रख देता हूं, ठीक है, ठीक है।
विप का यहाँ पर देखिएगा, पूरी क्लास थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर पिंकी मिश्रा जी लगातार सवाल पूछ रही हैं, वो ये पूछ रही हैं कि sir whip any negative elements? No doubtly whip have many negative elements, whip have many negative elements. Sometimes अगर मान लीजिए पार्टी क्या है, देखिए देश बड़ा है पार्टी नहीं बड़ी है। मान लीजिए पार्टी अपनी राजनीतिक हितों के कारण जो है वो क्या कह रही है, उसने विप जारी कर दिया और उसने विप जारी किया कि इस कानून का विरोध करिए या इस कानून का क्या करिए आप, इस कानून को लेकर जो मतदान हो रहा है उसके खिलाफ जाइए। और उस पर्सनल व्यक्ति को लगता है, मान लीजिए पिंकी मिश्रा, जिसे मैं नाम ही ले ले रहा हूं, पिंकी मिश्रा साहब बीजेपी से आ, वो हैं, मान लीजिए पार्लियामेंट की मेंबर हैं ये, और बीजेपी ने कहा कि नहीं आप फार्मर किसान में जो है, जो फार्मर का बिल है, इस फार्मर बिल में अगर यहां पे मतदान होगा तो आपको विप जारी कर दिया कि भैया आपको क्या है पार्टी के साथ खड़ा होना है। बीजेपी में पिंकी मिश्रा साहब को यह लगा कि नहीं ये जो विप है वो कहीं ना कहीं हम मुझको नहीं मानना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैं ऐसे क्षेत्र से चुन के आई हूं जो मेरठ है या जो लुधियाना है या जो पंजाब का क्षेत्र है और जहां वास्तव में किसान इस, इस किसान विरोधी कानून से परेशान हो सकते हैं। तो उन्होंने उसका क्या किया, उसका उल्लंघन किया। तो नो डाउटली नेगेटिव एलिमेंट्स भी होते हैं। कई बार इसके नेगेटिव एलिमेंट्स ये हैं कि कई बार का जो पार्टीज होती हैं वो अपने विप को इसलिए जारी कर देती हैं ताकि उनका सदस्य न जा सके, और कई बार राष्ट्रीय मुद्दे इसलिए अंधकार में खो भी जाते हैं। तो नो डाउटली कुछ नेगेटिव एलिमेंट्स हैं, इसमें डाउट ही नहीं है। आ, किसान सोनी साहब ने पूछा है सर एनसीईआरटी बुक में कौन कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है UPSC एग्जाम के लिए, सभी सब्जेक्ट के लिए। आ, किसान सोनी साहब इसके लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। आ, किशन सोनी साहब इस तरह से अभी चलती हुई क्लास में मैं अगर आपको कौन कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है तो ये बड़ा मुश्किल होगा। और देखो यार UPSC ना चैप्टर इंपॉर्टेंट पे नहीं जाता है, याद रखना। कोई अगर इस तरह से पढ़ा दे, मैं पूरी क्लास को आपको बता रहा हूं, कोई कह दे कि मैं पढ़ा दे रहा हूं और तीस दिन में या साठ दिन में या नब्बे दिन में मैं ias बना दूंगा या मेरे पढ़ाए हुए से फंस जाएगा, तो ये संभव नहीं है। UPSC में कोई ट्रिक उक नहीं काम करता। UPSC में ये है भैया कि समझ बहुत अच्छी होनी चाहिए, और अगर चैप्टर ही नहीं, चैप्टर नहीं होता, एनसीईआरटी होती है। चुपचाप एनसीईआरटी को <coughs> एनसीईआरटी को पढ़ लीजिए। और एनसीईआरटी को पढ़ने के क्रम में एक चीज बस ध्यान रखिएगा, जैसे दल बिदल विरोधी है उसमें एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से दे रखा गया है। दल बदल को लेकर अभी तमाम मुद्दा चल रहा है, तो नो डाउटली आप दल बदल को अच्छे से पढ़ लीजिए। धन्यवाद प्रस्ताव राष्ट्रपति का, जो धन्यवाद प्रस्ताव राष्ट्रपति का thanks of motion है, उस पर बहुत मामला आया, बहुत ज्यादा मामला आया, तो उसको पढ़ लीजिए। मोइना मोइना मित्रा साहब ने जो क्वेश्चन मार्क उठाया सीजीआई पे, उसको लेके बहुत मामला है, तो नो डाउटली उसको अच्छे से पढ़िए। तो इस तरह से हो सकता है, बाकी कोई सिंपल हैंडेड तरीका कोई नहीं है। किशन सोनी साहब, चलते हैं यहां से थोड़ा सा हम लोग आगे चलते हैं, दल बदल विरोधी कानूनों से आगे चलते हैं। एक हम लोग ले लेते हैं जो हमारे नरेंद्र सिंह तोमर साहब हैं। नरेंद्र सिंह तोमर साहब हैं, इन्होंने केंद्रीय कृषि कल्याण मंत्री हैं। इन्होंने भारत में कल इन्होंने एफएओ को जो है उन्होंने संबोधन किया, जो संगठन है उसको इन्होंने संगठन को उन्होंने जो है संबोधित किया है। और उस संगठन को संबोधित करने के क्रम में इन्होंने बताया कि जो भारत है वो पीआईबी पे ये पूरी न्यूज है, आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं, कल की न्यूज है। इन्होंने कहा कि जो भारत है वो दुनिया में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता है और कहीं ना कहीं भारत जो है वो दालों में लगभग आत्मनिर्भरता उसने हासिल कर ली है। तो इन्होंने कल ये स्टेटमेंट वहां पर जारी किया। इन्होंने अपने स्टेटमेंट जारी करने के क्रम में और भी बहुत सारी बातें की हैं। मैं एक एक करके आपको थोड़ी कुछ बातें और भी बता देता हूं। इन्होंने कहा कि उत्पादक और उपभोक्ता के रूप में है जो है, इन्होंने कहा कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, जो एसडीजी के गोल हैं, सत्रह गोल हैं। इन सत्रह गोलों को भारत सरकार जो है वो प्रतिबद्ध है कि इन सत्रह गोलों को भारत सरकार फॉलो कर ले या भारत सरकार इनको प्राप्त कर ले। इन सत्रहों गोलों में उन्होंने कहा कि दलहन के माध्यम से, चूंकि भारत क्या है, उत्पादक भी बहुत ज्यादा है और उपभोक्ता भी बहुत बड़ा है, तो उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा कि भारत उत्पादक और उपभोक्ता होने के नाते भारत कहीं ना कहीं दलहन के माध्यम से, देखिए नो पावर्टी फर्स्ट को डील करना चाह रहा है। देखिएगा आप लोगों को मैं दिखा रहा हूं, नो पावर्टी, गरीबी को खत्म करना चाह रहा है। गरीबी कैसे खत्म होगी? अगर लोगों ने, लोग दलहन का उत्पादन करेंगे, जो भी जहां पे भी है, क्योंकि दलहन के उत्पादन के लिए आपको बहुत पानी नहीं चाहिए होगा, बहुत आपको आ, आ, बहुत अच्छे किस्म के बीज नहीं चाहिए होंगे, वो शुष्क कृषि में भी हो सकता है, उसके लिए कोई बहुत मशीन नहीं चाहिए होगी, बार बार उसकी खुदाई नहीं करनी पड़ती है, उसकी निराई नहीं करनी पड़ती है, उसमें फर्टिलाइजर्स बहुत नहीं चा-, चाहिए होता है। तो उन्होंने कहा कि नो पावर्टी जैसे चीज़ों को भी हम प्राप्त कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि सेकंड जो भारत का है, यहां पर जीरो हंगर, जीरो हंगर का मतलब होता है भूख की समस्या से निदान दिलाना। और उन्होंने कहा कि जो दलहन है, वो दलहन को उन्होंने बताया कि दलहन को अगर देखा जाए ढंग से तो दलहन उच्च पोषण युक्त है, मतलब हाई न्यूट्रिशियस वैल्यू है, इसमें हाई न्यूट्रिशन वैल्यू है पहली बात, और कहीं ना कहीं फूड सिक्योरिटी को जो है वो संपुष्ट करता है। तो इस तरह से क्या होगा, अगर हाई कोई किसी भी चीज में हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होगी, उसमें उच्च पोषण क्षमता होगी, और अगर वो फूड सिक्योरिटी देता है तो नो डाउटली वो जीरो हंगर को भी क्या है, जीरो हंगर को भी टैकल करने की क्षमता रखता है। तीसरी बात उन्होंने कही कि गुड हेल्थ एंड वेलबींग, आपको अच्छा स्वास्थ्य चाहिए और अच्छा मनुष्य चाहिए, तो जो थर्ड टॉपिक इनका है इसको भी इन्होंने कहा कि थर्ड को भी वो कहीं ना कहीं जो है थर्ड टॉपिक को भी वो हैंडल कर रहा है। तो थर्ड टॉपिक को भी उन्होंने कहा कि हम दलहन के माध्यम से गुड हेल्थ और वेल ह्यूमन बीइंग भी चल रहे हैं। फिर उन्होंने इसको थर्ड को लेते हुए उन्होंने कहा decent work and economic growth, जो एट्थ है। देखिए एट्थ क्या है, डिसेंट वर्क है और इकोनॉमिक ग्रोथ है, आर्थिक विकास चाहिए। उन्होंने कहा कि जब भारत सबसे बड़ा उत्पादक हुआ तो उत्पादक क्या है, ये दलहन का उत्पादन एक डिसेंट वर्क है और इससे भारत को आर्थिक विकास भी हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि एट्थ भी हम इसको इससे डील कर रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि रिड्यूस इनइक्वालिटीज, लोगों में कहीं ना कहीं समानता, जो असमानताएं हैं तो असमानताएं कई लेवल पे हैं, खाने के लेवल पे हैं, रहने के लेवल पे हैं, पानी पीने के लेवल पे हैं, कहीं ना कहीं जॉब के अवसर के लेवल पे हैं, एजुकेशन के लेवल पे हैं। तो रिड्यूस इनइक्वालिटीज में अगर हम चलते हैं तो रिड्यूस इनइक्वालिटीज में भी कहीं ना कहीं जो है आ, आ, सर थोड़ा डिटेल में बता दो। विशाल जायसवाल सर, दलहन क्या चीज है? पल्सेस, पल्सेस भाई, पल्सेस। ओहो सर, डिसेंट वर्क केवल एग्रीकल्चर हो सकता है। आ, क्या यहां पे पिंकी मिश्रा आप कुछ सवाल पूछना चाह रही हैं? Decent work and economic growth आप कुछ पूछना चाह रही हैं तो मुझसे पूछ सकती हैं। विशाल जायसवाल साहब, दलहन का मतलब पल्सेस होता है। यहां पर भारत सरकार के नरेंद्र तोमर साहब ने पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पे साफ साफ बोल बोल रखा है कि हम एसडीजी गोल को दलहन के उत्पादक और उपभोक्ता होने के नाते जो है, सबसे बड़े उत्पादक और सबसे बड़े उपभोक्ता होने के नाते हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने की स्थिति में हम दलहन के माध्यम से भी कर रहे हैं। और उन्होंने अपने भाषण में कहा कि नो पॉवर्टी, गरीबी को भी हम कम कर रहे हैं, जीरो हंगर की जो स्थिति है उसको भी कम कर रहे हैं, good health and well human being को भी कर रहे हैं, decent work and economic growth, जो आर्थिक विकास प्राप्त करने के लिए जो सही तरीके का काम करने की जरूरत है उसमें दलहन के उत्पादन को बढ़ाकर भारत सरकार उस दिशा में काम कर रही है। रिड्यूस इनइक्वालिटीज का मतलब होता है कि जो असमानताएं समाज में व्याप्त हैं, असमानताएं जो समाज में व्याप्त हैं वो कई लेवल्स पे हैं, पोषण के लेवल्स पे भी हैं, कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के लेवल पे भी हैं। तो इन सभी लेवल्स पे देखा जाए तो दलहन का एक महत्वपूर्ण है कि दलहन जो है वो कहीं ना कहीं पोषण के लेवल को क्या करेगी, पोषण जो मान लीजिए एक अमीर वर्ग है, गरीब वर्ग है, तो गरीब वर्ग तक भी वो पोषण लोगों को उपलब्ध कराएगी। तो इससे क्या होगा, इनइक्वालिटीज जो है वो इनइक्वालिटीज जो है सही होगी। उसके बाद उन्होंने कहा तेरह क्लाइमेट एक्शन को बोला। उन्होंने कहा कि जो दलहन है वो दलहन कहीं ना कहीं या जो पल्सेस हैं, पल्सेस की जो कृषि होती है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन को बढ़ाती है। जो nitrogen fixation, Pinky Mishra what is the meaning of decent work, please go बेटा, प्लीज गो माय लेक्चर. एक मैंने लेक्चर लिया है उसको मैं लिंक शेयर कर देता हूं, पिंकी मिश्रा जी जरूर उस पर आप जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। और उस पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में decent, what do you mean by decent work, I have I have discussed it. अगर मैं देखिए इन सभी चीज को वापस एसडीजी, मेरा काम यहां पढ़ाना पल्सेस को लेके है, अगर मैं मान लीजिए एक एक चीज को अगर क्लियर करने लगूंगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। इसीलिए क्लासेस मैं कहता हूं डेली कर लीजिए, आप इस क्लासेस को डेली कर लीजिए। अगर आज करेंगे कल नहीं करेंगे तो फिर प्रॉब्लम तो होगी ही, नो डाउटली। क्लाइमेट एक्शन पे थोड़ा सा बेटा देखते हैं कि क्लाइमेट एक्शन पे भी नरेंद्र तोमर साहब ने कहा कि क्लाइमेट एक्शन को लेकर भी ये पल्सेस जो हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कैसे कहा देखिएगा, उन्होंने कहा कि चूंकि पल्सेस क्या होती है, पल्सेस नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है, नाइट्रोजन को क्या करती है, अपने जड़ों के माध्यम से क्या करती है, जो सॉइल्स होते हैं उसमें फिक्स करती है। तो अगर क्या होगा, नाइट्रोजन फिक्स हो जाएगा तो क्या होगा, नाइट्रोजन की मात्रा अगर ज्यादा वातावरण में या, या फिक्सेशन हो जाएगा तो हम बहुत ज्यादा क्या करेंगे, हम बहुत ज्यादा पेस्टिसाइड्स नहीं यूज करेंगे, इंसेक्टिसाइड्स नहीं करेंगे, फर्टिलाइजर्स नहीं यूज करेंगे, और इन सभी को अगर हम कम यूज करेंगे तो नो डाउटली क्या है, कहीं ना कहीं क्लाइमेट एक्शन को पे हमारा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो इन्होंने क्लाइमेट एक्शन को भी लेकर बोला कि हम जो है इस सब काम कर रहे हैं। यहां पर इन्होंने जो ट्वेल्थ है रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, इस पे भी इन्होंने बात की कि भारत सरकार क्या है, रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन और प्रोडक्शन करने में भी पल्सेस का काम कर रही है। तो इस तरह से इन्होंने जो सत्रह डेवलपमेंट गोल है उस सत्रह डेवलपमेंट गोल को भी इन्होंने यहां पर किया, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी चीजें इन्होंने की हैं। थोड़ा सा हम लोग इसको थोड़ा सा हम लोग चीजों को और भी ढंग से यहां पर, यहां पर हम लोग थोड़ा सा चीजों को देख लेते हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जो पल्सेस हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट हैं। देखिएगा पल्सेस जो होती हैं, मैं आप सभी लोगों को बता देता हूं कि अगर इसमें न्यूट्रिशन को देखा जाए, न्यूट्रिशन को देखा जाए तो इसमें न्यूट्रिशियस वैल्यू बहुत अच्छी होती है, प्रोटीन की मात्रा बहुत अच्छी होती है, मैग्नीज की मात्रा बहुत अच्छी होती है, जिंक की मात्रा बहुत अच्छी होती है। इसमें लो फैट होता है, फैट की मात्रा बहुत कम होती है, इसमें फाइबर पाया जाता है, और सबसे बड़ी बात है कि ऐसा फाइबर पाया जाता है जो घुलनशील हो। घुलनशील का मतलब होता है कि जो सॉल्युबल हो। फाइबर कई तरह के पाए जाते हैं, अगर आप फाइबर को देखेंगे तो दो तरह के फाइबर पाए जाते हैं, एक सॉल्यू-, सॉल्युबल होता है और एक इनसॉल्युबल होता है। यहां पर जो फाइबर पाया जाएगा ये घुलनशील होगा, और अगर आपकी बॉडी में घुलनशील फाइबर होगा तो नो डाउटली आपको कोलेस्ट्रॉल की मात्रा आपकी बॉडी में कम होगी। और आजकल भारत में जो लोग हैं, जो युवा लोग हैं या जो बड़े, जो सारे लोग हैं, उनमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत होती है, उनको हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आती है। तो कहीं ना कहीं पल्सेस जो हैं वो फाइबर घुलनशील की मात्रा बहुत ज्यादा है, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में है। नो डाउटली अगर डायबिटीज का जो पेशेंट है उसके लिए दाल बहुत इंपॉर्टेंट है, और कहीं ना कहीं इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए दाल की बड़ी उ-, उपयोगिता है। तो ये सारी चीजें, तो ये क्या है, ये इसका न्यूट्रिशियस वैल्यू है। और इसी के न्यूट्रिशियस वैल्यू को देखते हुए ये कहा गया कि ये फूड सिक्योरिटी को क्या कर सकता है, खाद्य सुरक्षा को ये बढ़ा सकता है, लोगों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करने में ये महत्व दे सकता है। तो यही कहा गया। ये अगर दाल को देखा जाए तो नो डाउटली पिंकी मिश्रा ने अभी जो लिखा है इसका इन्वायरमेंटल वैल्यूज बहुत हैं। इन्वायरमेंटल वैल्यूज का मतलब समझिएगा कि ये कहीं ना कहीं जो है, अगर आप देखें कि पर्यावरण को लेकर है। क्यों? क्योंकि ये जो दाल के जो पेड़ होते हैं इनकी जड़ों में नॉड्यूल्स पाया जाता है, इनकी जड़ों में नॉड्यूल्स पाया जाता है, और ये जो नॉड्यूल्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये नाइट्रोजन को फिक्सेशन कर देते हैं, नाइट्रोजन को मृदा में मिला देते हैं। तो इससे कई फायदे होते हैं। इससे एक फायदा ये होता है कि इनको इंटरक्रॉपिंग के रूप में यूज किया जाता है। होता क्या है कि कई बार आप गेहूं का यूज कर रहे हैं, गेहूं फस आपने खेत में बो रखा है या चावल बो रखा है, तो इससे क्या होता है, जो आपकी मृदा होती है उसमें नाइट्रोजन की कमी हो जाती है और उसी नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए आप तमाम तरह के यूरिया डालते हैं। अब क्या होगा, अगर आपने एक बार गेहूं बोया और दूसरी बार उसी खेत में आपने क्या बो दिया, आपने पल्सेस या पल्सेस को बो दिया, अरहर की दाल बो दी, चने की दाल बो दी, आपने इस तरह का काम, मूंग कर दिया, उड़द कर दिया, अरहर बो दिया। अब तो ये तो समझ में आ रहा होगा ना कि ये सब दाल है, अरहर है, उड़द है, मूंग है, चना है, मसूर है। तो इन सबको अगर आप बोएंगे तो इससे क्या होगा, जो आपका खेत है या जो आपका जो क्या इसका नाम है, प्लोइंग फील्ड है, उसमें नाइट्रोजन की मात्रा हमेशा बनी रहेगी। तो ये कहा जाता है कि एनवायरमेंटली फ्रेंडली है ये, और कहीं ना कहीं इंटरक्रॉपिंग पैटर्न्स को बढ़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो ये कुल मिलाकर पल्सेस को और फूड सिक्योरिटी पे जो बातचीत थी, जो वहां पर निष्कर्ष था, वो मैंने आपको बता दिया। और इन्होंने कहा कि इससे भारत जो है, जो नरेंद्र सिंह तोमर साहब ने, इन्होंने ये भी कहा कि भारत इससे आत्मनिर्भर भारत की दिशा में बढ़ भी रहा है। तो एक तरफ उन्होंने अपने भाषण में उत्पादक और उपभोक्ता भी अपने आप को सबसे बड़ा बताया, दूसरा उन्होंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से भी जोड़ा, तीसरा उन्होंने पल्सेस की क्वालिटीज से भी जोड़ा कि पल्सेस अपने आप में बेहतरीन क्वालिटीज लिए हुए हैं और न्यूट्रिशियस वैल्यूज से भी जोड़ा। चौथा उन्होंने उसके एनवायरमेंटल वैल्यू से जोड़ा और एनवायरमेंटल वैल्यूज में उन्होंने ये भी कहा कि इसको बहुत पानी की जरूरत नहीं है। तो भारत में देखिए बहुत पानी की जरूरत नहीं है, तो अगर आप इंडिया को देखें तो इंडिया का जो ये बेल्ट है, इंडिया का ये बेल्ट है, जैसे इंडिया का ये बेल्ट में मैंने नाम ले लिया, तो जैसे मारवाड़ का पठार है, मारवाड़ का क्षेत्र है, फिर उसके बाद अगर मैं बाघेलखंड, बुंदेलखंड का क्षेत्र ले लूं, बाघेलखंड का क्षेत्र ले लूं और छोटा नागपुर का पठार ले लूं, और ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, मान लीजिए इसमें मैंने कुछ भाग जो है राजस्थान का ले लिया, कुछ भाग मैंने आपको जो है वो एमपी का ले लिया, छत्तीसगढ़ का ले लिया, झारखंड का ले लिया। तो ये जो मिडिल पान है, जो एरियाज, ये भारत में कैसा क्षेत्र है, ये शुष्क क्षेत्र है। शुष्क क्षेत्र का मतलब होता है ड्राई जोन है। ड्राई जोन का मतलब होता है कि वर्षा की कमी है, यहां पर वर्षा की कमी है, पानी की मात्रा यहां पर कम है। अब ऐसे क्षेत्रों में क्या है, ऐसे क्षेत्रों में कहीं ना कहीं दाल, मूंग, उड़द, चना, मसूर की संभावना बहुत ज्यादा है। और उन्होंने कहा कि भारत इस दिशा में काम कर रहा है ताकि जितना पोटेंशियल है भारत में इसके उत्पादन को लेकर, वो इस पोटेंशियल को क्या करे, वो यूज करे और इससे वो बड़ा और भी बड़ा उत्पादक बने और आने वाले कल को जो है सस्टेन कर ले, ठीक है, आने वाले कल में सस्टेन कर ले, ठीक है। चावल दाल चोखा इलाहाबाद में सभी स्टूडेंट के लिए, ठीक है, बहुत अच्छा है। पिंकी मिश्रा ओके। सर कौन सी दाल, आ, सुबोध वर्मा ठीक है। टिंकू सर भारत के किस किस राज्य में सर्वाधिक दाल होती है, ठीक है। तृप्ति पांडे सर जब हम पल्स के मामले में आत्मनिर्भर हो गए तो हम पल्स इंपोर्ट करते क्यों हैं? असल में देखिएगा पल्स के मामले में ये आ, ये स्टेटमेंट कल ही नरेंद्र तोमर साहब ने दिया है, पहली बात। और आप जो पल्सेस इंपोर्ट करती हैं उसमें देखिए पल्सेस में कई एक तरह की पल्स नहीं होती है, कई तरह की पल्सेस होती हैं। अरहर एक है, मूंग एक है, उड़द एक है, चना अलग है, मसूर अलग है। इस तरह अगर भारत में देखा जाए तो 40 तरह की पल्सेस का है।
तो उसमें कुछ पल्सेस को यू जो है भारत बाहर से मंगाता है, बाकी के अधिकांश पल्सेस में वो आत्मनिर्भर है। ऐसा स्टेटमेंट उन्होंने कल जो है वो जारी किया है, ऐसा उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया। उनके की फैक्ट्स अगर फाइंडिंग्स में देखा जाए तो उन्होंने क्या कहा जरा देख लीजिए। उन्होंने कहा कि पिछले पांच छह वर्षों में भारत ने दालों के उत्पादन में एक एक सौ चालीस लाख टन से बढ़ाकर 240 लाख टन से अधिक कर लिया है। पांच वर्ष में 140 टन का जो मामला था उसको 240 लाख टन किया गया। 2019-20 में जो भारत में तेईस दशमलव पंद्रह बिलियन टन दालों का उत्पादन किया है, जो दुनिया में तेईस दशमलव बासठ परसेंट है। तो ये दुनिया का जो वो है उसमें 23.15 मिलियन टन का उत्पादन जो है वो भारत की तरफ से किया गया है। तो ये उन्होंने उसमें महत्वपूर्ण बात की। उन्होंने जो सबसे महत्वपूर्ण बात की है, उन्होंने कहा कि ये फूड बास्केट का सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है। उन्होंने कहा कि फूड बास्केट का बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है, मतलब अगर आप फूड बास्केट में देखेंगे तो मान लीजिए रोटी है, चावल है, दाल है, सब्जी है, तो उसमें उन्होंने कहा कि सबसे इंपॉर्टेंट है और खासकर इंडियन ट्रॉपिकल कंट्रीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अधिकांश लोग जहां पर वेजिटेरियन हैं उन वेजिटेरियन लोगों को प्रोटीन की मात्रा कहां से मिलेगी, तो इसलिए दाल जो है वो भारतीय परंपरा में क्या है, भारतीय परंपरा या ट्रेडिशन जो फूड्स हैं उसमें शामिल कर लिया गया है। ये जो परंपरा से हमारे यहाँ जो रोटी, चावल, दाल, सब्जी, क्योंकि हमारे यहाँ पे लगभग अधिकांश लोग वेजिटेरियन हुआ करते थे, तो उनको फूड, उनको प्रोटीन की कमी कैसे, उनको प्रोटीन, उनके शरीर को प्रोटीन कैसे प्राप्त होगा, तो नो डाउटली उनको प्रोटीन प्राप्त करने के लिए यहां पर जो है वो क्या किया गया, यहां पर प्रोटीन प्राप्त करवाने के लिए ये काम किया गया है कि फूड बास्केट में ही उसको शामिल कर लिया गया या खाने की परंपरा में किया गया। उन्होंने एक और बात कही जो मैंने आपको बता बता रखा है कि पानी की कम खपत होती है और सूखे और बारिश वाले इलाकों में भी इसे उगाया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये ड्राई जोन का भी मामला है कि ड्राई जोन में भी हम कर सकते हैं, और जहां वर्षा हो रही है, बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन अगर बीच बीच की वर्षा है तो भी हम वहां पर इस पल्सेस को उगा सकते हैं। और भारत में एक लंबा क्षेत्र है, चाहे आप इंडिया को अगर ढंग से देखने की कोशिश करेंगे तो भारत के पास ड्राई जोन का एरिया लगभग बड़ा है। तो उस ड्राई जोन में चाहे वो महाराष्ट्र का जो है ईस्टर्न पार्ट ले लीजिए, चाहे आप जो है मध्य प्रदेश का पार्ट ले लीजिए, चाहे आप तेलंगाना का पार्ट ले लीजिए, चाहे आप रायलसीमा का पार्ट ले लीजिए, तो ऐसे बहुत सारे क्षेत्र हैं जो भारत में ड्राई जोन है। तो नो डाउटली पल्सेस की खेती के लिए वो बहुत आवश्यक है। उन्होंने अपनी बात में एक चीज और कही कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भी ये कमी करता है कि जो भारत में ग्रीन हाउसेस गैस की संख्या है या जो पूरे वर्ल्ड में, तो कहीं ना कहीं अगर आप नाइट आप अगर पल्सेस का काम करते हैं तो नो डाउटली ये ग्रीन हाउस गैसेस में कमी करेगा, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर चावल आप बोए बो रहे हैं तो C H four methane gases बहुत निकलती हैं, तो अगर पल्सेस का क्षेत्रफल विस्तार होगा तो सी एच फोर की मात्रा कम होगी, और ये कहा गया कि ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन में भी ये कमी करता है। कुछ लोगों का मानना है कि अगर पल्सेस, जैसे कुछ लोगों ने कहा कि आप क्या करिए, जहां पर <clears throat> जहां पर ये है, क्या इसका नाम है, जैसे ताजमहल है, तो ताजमहल पे ये हुआ कि ताजमहल के आसपास जो है वो क्या है, ताजमहल के आसपास मथुरा की रिफाइनरी है, और उस मथुरा की रिफाइनरी से तमाम तरह के जो हैं वो गैसेस निकलते हैं, जिसमें NO3 है और SO4 है। और इसमें क्या होगा, इसको एटमॉस्फेयर से क्या होता है, इसको N मिल जाता है, तो यहां पर एटमॉस्फेयर से इसको जो है नाइट्रोजन मिलेगा, और नाइट्रोजन मिलके H2SO4 या HNO3 इस तरह के एसिड्स बनाता है। तो ये कहा गया कि जहां पर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं उन क्षेत्रों में आप दाल को उगाइए। जो दाल होती है वो कहीं ना कहीं ग्रीन हाउस गैसेस में भी कमी करने का प्रयास करती है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। सर आपने बहुत अच्छा बताया, एक मेंस का क्वेश्चन प्रिपेयर हो गया। तृप्ति पिंकी मिश्रा, तृप्ति सर जब हमें पल्सेस के मामले में आत्मनिर्भर हो गए तो हम पल्स को इंपोर्ट करते हैं। तृप्ति I have, बेटा मैंने आपको बताया कि देखिए पल्सेस का मतलब सिर्फ एक पल्सेस नहीं होता, देयर आर मेनी पल्सेस, और एक तरह की पल्सेस नहीं होती हैं, पल्सेस में बहुत सारी वेराइटीज होती हैं, बहुत सारी वेराइटीज होती हैं। तो उन सब बहुत सारी वेराइटीज को लेकर मैंने आप लोगों के लिए डिस्कस कर दिया। ये कल नरेंद्र तोमर साहब का को लेकर ये चीज बात की गई है। एक सेकंड आप लोगों का तवज्जो चाहूंगा। यहां पर अगर देखें कि दलहन क्षेत्र के विकास के लिए समर्पित जो है बहुत सारे संस्थान हैं, जैसे ग्लोबल पल्स कॉन्फेडरेशन है, खाद्य और कृषि संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है वो भी है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद भी है और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान भी है। मैं अभी क्लास जब खत्म होगी तो इसके बारे में मैं आपको अभी पीडीएफ में डाल दूंगा, प्लीज आप यहां से स्टडी कर लीजिएगा। खाली संस्थानों का नाम है, क्योंकि संस्थानों का नाम आपको पता होना चाहिए कि भारत में कौन से संस्थान हैं जो इस दिशा में काम कर रहे हैं। तो भारतीय दलहन अनुसंधान का नाम आपको याद होना चाहिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का भी नाम आपको याद होना चाहिए कि ये दाल की दिशा में या पल्सेस की दिशा में ये लोग काम करने वाले संस्थान हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये हम लोग कर लिए। चलते हैं, यहां पर किसी ने सवाल पूछा था, देखिए सवाल किसी ने पूछा था, टिंकू साहब ने पूछा था कि सर किसका प्रोडक्शन ज्यादा है। <coughs> तो देखिएगा मेरे पास जितने डाटा है 2016-17 तक का डाटा है। अगर प्रोडक्शन में सबसे हाई देखते हैं तो मध्य प्रदेश का है, फिर महाराष्ट्र का है, फिर राजस्थान का है, फिर उत्तर प्रदेश का है। तो ये डाटा मेरे पास 2016-17 का है, हो सकता है अब डाटा 2017-18 का आपको मिल जाए, तो उसमें थोड़ा सा आप लोग चेक कर लीजिएगा। चूंकि मैंने जो चेक किया है उस पर मैंने जितना चेक किया है उतना चेक करने में मुझे मध्य प्रदेश महाराष्ट्र जो है वो मिला है। ठीक है, ठीक है, अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा थोड़ा सा हम लोग चलते हैं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किसी का सवाल हो, Tripti Tripti Pinky Mishra sir please kindly sir please provide your SDG lecture. ठीक है, मैं दे दूंगा दे दूंगा। चलिए थोड़ा सा यहां पर चलते हैं क्रिप्टो करेंसी पे। देखिए थोड़ा सा आप लोग समझ के आ, काम करिएगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी वाला मामला थोड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ा पेचीदा मामला है। तो पहले मैं आप सभी लोगों को बता देता हूं मामला क्या है। असल में सरकार ने क्या किया, जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये बात समझ रही है कि आजकल दुनिया बदल रही है। मेरी पूरी क्लास बहुत ध्यान से सुनिएगा, पूरी क्लास मेरी ध्यान से सुनिएगा।
दुनिया बदल रही है। जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, पिंकी को ले लेता हूं। पिंकी जो है वो जा रही है, रिलायंस ट्रेंड जा रही हैं। रिलायंस ट्रेंड में उन्होंने शॉपिंग कर लिया और शॉपिंग किया तो उनको क्या मिला, उनको देखिए क्या मिलता है। शॉपिंग किया मान लो दो हजार रुपए का, दो हजार जब उन्होंने रिलायंस ट्रेंड से शॉपिंग किया तो उनको दो सौ पॉइंट्स मिल जाते हैं, दो सौ पॉइंट्स मिल जाते हैं। आप लोगों ने सुना होगा, ये पॉइंट्स की कहानी सुनी होगी, और अगर आप लोगों ने सुनी है तो प्लीज यस लिख दीजिए। आप लोगों ने सुना है कि नहीं लिखा है कि आप किसी जाते हैं कहीं शॉपिंग करने तो वहां पर आपको पॉइंट्स मिलते हैं? किसी ने नहीं सुना है? खाली सुनील दुबे जी ने, बाकी लोगों ने नहीं सुना है क्या? बाकी लोगों ने नहीं सुन रखा है? विशाल जायसवाल साहब यस सुना है, तृप्ति, अंकित, मेटाफर इंसान साहब नहीं है क्या? मेटाफर इंसान साहब नहीं सुने हैं क्या? मीरा यादव ने सुना है, ठीक है, मीरा यादव ने भी सुना है, ठीक है, सुनील दुबे साहब ने भी सुना है, अभिषेक तिवारी, टिंकू यस, विशाल जायसवाल, हाँ। अब मेरी बात को समझिएगा, दो सौ पॉइंट मिल गया। अब अगर मैं आपसे बोलूं, मैं आपसे बोलूं मान लो ये पिंकी को दो सौ पॉइंट मिला, पिंकी ने क्या किया, ये दो सौ पॉइंट को अगर मैं, ये पिंकी ने बताया कि सर मुझको दो सौ पॉइंट्स मिला है, तो मैंने बोला अच्छा किसका है, तो बोला रिलायंस ट्रेंड का है सर। तो मैंने कहा अच्छा एक काम करो कि रिलायंस ट्रेंड का है, तुम टाटा सिएलिक पे चली जाओ, टाटा सिएलिक पे चली जाओ और टाटा सिएलिक पे उस दो सौ पॉइंट्स को यूज कर लो। तो क्या इज इट पॉसिबल दैट कि वो जो रिलायंस ट्रेंड का दो सौ पॉइंट है वो टाटा सिलिक पे चाहे वो चल जाएगा? नहीं चलेगा। दैट इज, वो वहां पर कोई भी उसका लीगल वैल्यू वहां पर नहीं है। लेकिन अगर वही दो सौ पॉइंट पिंकी वापस रिलायंस ट्रेंड पे आती हैं और अगर कोई सामान खरीदती हैं तो उस दो सौ पॉइंट की वैल्यूज उनको क्या मिलेगा, उनको ऑफ मिल जाएगा। मतलब क्लियर है, मतलब क्लियर क्या है कि देखिए दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है। दुनिया में जितने भी बिजनेस हैं वो पॉइंट्स में कहीं ना कहीं व्यापार करना शुरू कर रहे हैं। दुनिया में जितनी भी व्यवस्थाएं बन रही हैं वो अपनी अलग तरह की एक तरह की करेंसी बनाने का काम कर रही हैं। करेंसी बनाने का मतलब ये नहीं कि नोट छाप रही हैं, करेंसी बनाने का मतलब ये है कि मान लीजिए उनको क्या है, उनको ऑफ देना है तो ऑफ न देके पॉइंट्स दे रही हैं, पॉइंट्स, और ये पॉइंट्स उन तक ही काम कर रहा है। उन तक काम करने का मतलब उस उनके शोरूम में काम करेगा। अब आप जरा सोच के देखिए कि रिलायंस ट्रेंड का जो शोरूम है वो पूरे इंडिया में, अगर मैं कहता हूं कि पिंकी ने खरीदा लखनऊ में, पिंकी ने लखनऊ में खरीदा रिलायंस ट्रेंड से और उनको दो सौ पॉइंट्स मिला, तो क्या ये दो सौ पॉइंट्स वो यूज चेन्नई में कर सकती हैं? तो जवाब आएगा हां सर, चेन्नई में यूज कर लेंगी। चेन्नई में जाकर वो दो सौ पॉइंट वो यूज कर सकती हैं। इस चेन्नई में यूज करने में उनको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस तरह की दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है। अब मैं आपको थोड़ा सा क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में लेकर चलता हूं कि क्रिप्टो करेंसी वर्क कैसे करती है या क्रिप्टो करेंसी का मामला क्या है। थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश करिएगा तो ये बात बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगी। देखिए मैंने एक एक आपको फिगर वो समझाया, दूसरा फिगर मैं आप लोगों को समझा रहा हूं। लग रहा है लोग चले गए क्या? विश, विशाल जायसवाल साहब, बाय डिजिटल मार्केट, टिंकू कुमार, तृप्ति पांडे, ठीक है, बहुत लोग फ्लक्चुएट होते रहते हैं। मैं देखता हूं कि लंबे समय तक रुक नहीं सक रहे हैं। रुकेंगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगा, रुकना बेहद जरूरी है। देखिएगा, एक मैं आपको ए बनाता हूं, एक बी बना देता हूं, दो दो चीजें बना देता हूं। ए को मैं कह देता हूं कि ये इंडिया का बैंक है और बी को मैं कह देता हूं कि ये यूएसए का बैंक है। अब मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ए इंडिया का बैंक है और यहां पर बी जो है वो यूएसए का बैंक है, ठीक है। अब मेरी बात को समझिएगा, इंडिया में जो बैंक में कैसे होगा, रुपीज में काम होगा, और बी में कैसे होगा, डॉलर में काम होगा, ठीक है। अब जरा समझिए, ए को मान लीजिए पैसा भेजना है कहां पे, इंडिया का एक व्यक्ति है, मैं फिर से नाम ले ले रहा हूं, विशाल जायसवाल हैं। विशाल जायसवाल को पैसा भेजना है, कहां पे भेजना है, अमेरिका भेजना है। तो विशाल जायसवाल अमेरिका कैसे पैसा भेज देंगे? तो पैसा भेजने के लिए इनको किसी न किसी बैंक में जाना होगा, या फिर पैसा भेजने के लिए अपनी मोबाइल को खोलेंगे और जिस बैंक में इनका खाता होगा उससे वो ट्रांजैक्शन करेंगे। तो यहां पर बीच में कौन होगा? तो ए से पैसा बी में जाने के लिए इनको क्या चाहिए, इनको एक मध्यस्थ चाहिए। मध्यस्थ का मतलब होता है इंटरमीडिएटरीज चाहिए, इंटरमीडिएटरीज चाहिए मतलब एक न कहीं ना कहीं एक इंटरमीडिएटरीज चाहिए। ए पैसा विशाल जायसवाल को पैसा भेजना है, कहां पे भेजना है, अमेरिका भेजना है, तो उनको बैंकिंग सिस्टम चाहिए होगा। और इस बैंकिंग सिस्टम में जब ये जाएंगे तो बोलेगा कि इंडिया कौन हो, तो बोलेंगे विशाल जायसवाल, मैं विशाल हूं। तो ये पूछेगा कि फादर का नेम क्या है, फादर का नेम क्या है, मदर का नेम क्या है, पैन कार्ड नंबर क्या है, सब कुछ इनकी डिटेल्स यहां पर जब ये पैसा भेज रहे होंगे तो इस बैंक के पास डिटेल होगी। जिसको भेज रहे हैं उसकी भी डिटेल इनके पास, इस बैंक के पास हो जाएगी। मतलब क्या है, यहां पर इंडिया से जब भेजा जाएगा, यूएसए को भेजा जाएगा, तो इसमें एक बैंक होगा जिसके पास ए की भी डिटेलिंग होगी और जिसके पास बी की भी, बी की भी डिटेलिंग होगी। ये तो रियल करेंसी इस तरह से वर्क करती है, ये रियल करेंसी इस तरह से वर्क करती है। लेकिन एक होती है डिजिटल करेंसी या क्रिप्टो करेंसी, या फिर उसको और भी नाम दिया जाता है। ये वर्क कैसे करती है, मान लीजिए ए को पैसा भेजना है, किसको भेजना है, बी को भेजना है। अगर ए को पैसा बी को भेजना है तो कोई भी बैंक नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। वो क्या है, वो डायरेक्टली पैसा भेज सकता है, कोई भी बैरियर उसको जरूरत नहीं है, किसी भी बैरियर्स की जरूरत वहां पर नहीं होगी, कोई भी इंटरमीडिएटरीज वहां पर नहीं होगा। हाँ हाँ सर, अभी हाल में एलन मस्क ने 1.5 बिलियन डॉलर का बिटकॉइन खरीदा है। यही बात तो मैं अभी बताऊंगा कि देखिए बड़े-बड़े जितने उद्योगपति हैं, चाहे वो एलन मस्क हों, चाहे वो आपके टाटा के हों, चाहे वो लोग, ये लोग क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं। और यही बड़ी प्रॉब्लम्स, ये बड़ी प्रॉब्लम्स भी हैं और बहुत ईजी भी है, क्योंकि अब दुनिया को कोई भी बैरियर नहीं चाहिए होगा। देखिएगा, असल में हर आदमी बैरियरलेस होना चाहता है, बैरियरलेस होना चाहता है। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा। ए से बी तक जाने के लिए मान लीजिए जो रियल व्यवस्था थी, जो रियल बैंकिंग प्रणाली थी भारत में या दुनिया में कहीं पे भी, कहीं से कहीं पैसा भेजना है तो आपको एक मध्यस्थ बैंक चाहिए होगा जो आपका नाम पता नोट करेगा, उसका नाम पता नोट करेगा, आपका पैसा रुपीज मिलेगा, उसका पैसा उसको डॉलर में दे देगा, ये होगा।
अब क्या है, ये रुपीज है, ये डॉलर है। जो क्रिप्टो करेंसी या इस तरह की जो डिजिटल मुद्राएं होती हैं, ये जो डिजिटल मुद्राएं होती हैं, इनमें कोई भी, पहली बात की कोई भी न रुपी का कॉन्सेप्ट है न डॉलर का कॉन्सेप्ट है, ये किसी कॉन्सेप्ट्स में नहीं है। ये अपने आप में क्या है, एक वर्चुअल मुद्रा है, एक एल्गोरिथम पे बनी हुई चीजें हैं, एक एल्गोरिथम पे बनी हुई चीजें हैं। ये कोई भी मुद्रा का स्वरूप नहीं है। यह किसी भी देश में क्या है, वह मुद्रा अपने रूप में वो स्वीकार्य हो सकती है। रुपए को जब भेजना होगा तो वो डॉलर में चेंज होना होगा, लेकिन इसको जिस रूप में आप भेज रहे हैं उसी रूप में उस देश में भी स्वीकार यहां पर होगा। पहली बात याद रखिएगा। दूसरी बात कि इसमें बैरियर्स नहीं होंगे, कोई भी बैरियर नहीं होगा, कोई भी बैरियर आपको नहीं मिलेगा। तीसरी बात कि यहां पर कहीं ना कहीं, मतलब बैरियर का मतलब है कि जैसे ये क्या है, ये जो मध्यस्थ है ये थर्ड पार्टी है, यहां पर कभी भी भेजने के लिए आपको थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं होगी, तुरंत आप उसको भेज सकते हैं। ठीक है, अब जरा यहां पर समझिएगा। Pinky Mishra, there are many students of mine जिनको अभी ये ढंग से नहीं पता है कि क्रिप्टो करेंसी वर्क कैसे करती हैं, तो पहले मैं उनको समझा तो दूं, फिर मैं चलूंगा कि regulation of virtual money, can there be a global regulation. आप खुद सोच के देखिए कि ग्लोबल रेगुलेशन कैसे कर लेंगे जिस जिस मनी का आपको पता ही नहीं है, जिस मनी का सर्कुलेशन आपको पता नहीं है, आप उसको कैसे कर लेंगी, आप उसको कैसे कर लेंगी। जो मनी ब्लॉकचेन पे बनी हुई है, जिसकी एल्गोरिथम्स पे बनी हुई है, जो एंड टू एंड डिस्क्रिप्शन होता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक ही जा सकता है, तो आप उसको कैसी थर्ड पार्टी उसमें कहां से इन्वॉल्व हो जाएगी? ये खुद सोच के देखिए, आपको जवाब मिलेगा नहीं हो सकता है। यही सबसे बड़ी इसकी प्रॉब्लम भी है। प्लीज आप क्लास पे मेरे बाकी स्टूडेंट्स भी ध्यान दे लें कि देखिए भैया, वर्गुलर ये क्या है, वर्चुअल मनी है, कोई भी बैरियर नहीं होगा, कोई भी बैरियर इसमें नहीं होगा, कोई भी इंटरमीडिएट्स नहीं होंगी, कोई भी मध्यस्थ नहीं होगा, कोई भी थर्ड पार्टी नहीं होगी, कोई भी ज्योग्राफिकल बैरियर नहीं होगा, कोई भी ज्योग्राफिकल ऐसा नहीं है जैसे रुपीस क्या है, तो रुपीस एक अपने आप में ज्योग्राफिकल बैरियर है, क्योंकि इंडिया में ही चलेगा, ऑस्ट्रेलिया में लेके जाएंगे तो पूछेगा ना वो क्या है भैया, नहीं है हमारे यहां नहीं चलेगा। तो ये ज्योग्राफिकल बैरियर्स में ही चलता है जो सिक्का है। ये क्या है, ये ज्योग्राफिकल बैरियर से बाहर है, ये ज्योग्राफिकल बैरियर से बाहर है, कहीं ना कहीं भौगोलिक परिसीमाओं से वो बाहर की चीज है। प्लस एक चीज याद रखिएगा, लेस चार्जेस हैं। देखिए जब आप इंडिया से पैसा भेजेंगे डॉलर में, रुपीस मान लीजिए विशाल ने पैसा भेजा यहां पर यूएसए में, तो इन्होंने मान लीजिए पचास हजार रुपए इन्होंने भेजा, तो बैंक जो है अपना कुछ क्या करेगा, बैंक अपने चार्जेस को काट लेगा। मान लीजिए मुझे नहीं पता कितना काटेगा, लेकिन फिर भी मैं अंदाजा लगा लेता हूं कि कम से कम तीन सौ चार सौ रुपए या पांच सौ रुपए उसने काट लिया। <coughs> जब आप क्रिप्टो करेंसी भेजेंगे, मान लीजिए विशाल को क्रिप्टो करेंसी के रूप में किसी बी को भेजना है, तो उसमें क्या होगा, उसमें लेस चार्जेस होते हैं, बहुत मिनिमम चार्जेस होते हैं, हार्ड एक दो रुपया या पांच रुपए के आसपास होगा। तो जो यहां पांच सौ देना था वो यहां पांच रुपए देना होगा।
फिर उसके बाद इतना फास्ट होगा, यहां पर क्या होगा, विशाल बैंक जाएंगे, टाइम लगेगा, वो भेजेगा, तो it will take one hour. अगर ये वन आवर के बाद भी मान लीजिए अपने मोबाइल से ही करना चाहते हैं तो it will take half an hour. लेकिन यहां क्रिप्टो करेंसी भेजने के लिए अगर विशाल को भेजना है तो it will be very fast. तो कुल मिलाकर क्या है, कुल मिलाकर देखिए वर्चुअल एल्गोरिथम पे है, बैरियर कुछ नहीं है, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स नहीं है, कोई भी मध्यस्थ आपको नहीं चाहिए होगा, वेरी फास्ट होगा और कहीं ना कहीं चार्जेस बहुत कम होंगे। तो ये कुल मिलाकर क्या है, उसका फायदा है। तो मतलब अगर प्रॉफिट पूछा जाए तो प्रॉफिट या उसका पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पूछा जाए तो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स ये हैं क्रिप्टो करेंसी के। लेकिन नेगेटिव को देखते हैं, नेगेटिव को देखते हैं। जैसे मान लीजिए विशाल को पैसा भेजना है और विशाल को पैसा भेजना है तो खाता संख्या में भेजेंगे, किसी अकाउंट नंबर में भेजेंगे। अकाउंट नंबर मैंने मान लिया one zero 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 five five two four, ये इस खाते में विशाल को पैसा भेजना है मान लीजिए अमेरिका। लेकिन अगर विशाल ने क्रिप्टो करेंसी में भेजा और पता चला इन्होंने जिसमें खाते में भेजा वो गलती से इन्होंने क्या किया कि one zero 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 five two four की जगह इन्होंने फाइव फोर टू कर दिया, फाइव फोर टू में वो पैसा चला गया मान लीजिए गलती से। तो पहले क्या होता था कि पहले जब विशाल ने पैसा भेजा था तो चूंकि बैंक क्या होता था, बैंक बीच में रहता था, इंटरमीडिएट रहता था। तो जब बैंक बीच में रहता था तो मान लीजिए विशाल ने गलत पैसा किसी को भेज भी दिया तो बैंक क्या करता था, उसको कलेक्ट कर लेता था क्योंकि गलती से गया है। क्यों? क्योंकि बैंक के पास भेजने वाले का पता है, रिसीवर का पता है, बैंक के पास जो भेजने वाला है, जो भेज रहा है उसका पता है, और जो रिसीवर एंड पे है उसका भी पता है, इन दोनों का पता है दोनों को। लेकिन अगर आप इस तरह की क्रिप्टो करेंसी भेज रहे हैं तो इस करेंसी में खाली विशाल को यह तो पता है कि मैं कौन हूं और मैं किसको भेज रहा हूं, बस इन्हीं दोनों की जानकारी है। इसके बाद तीसरा व्यक्ति कौन है इसकी जानकारी विशाल को कभी नहीं हो सकती है कि यह तीसरा अकाउंट किसका है और ये तीसरा मैं जिसमें गलती से चला गया इसकी किसी को जानकारी नहीं है। और चूंकि कोई भी इंटरमीडिएट्स नहीं है, कोई भी मध्यस्थ नहीं होगा जिसके माध्यम से आप उस पैसे को क्या कर सकते हो, आप उस पैसे को वापस ला सकते हो। मान लीजिए अभी तो विशाल ने पचास हजार भेजा था, कहीं गलती से विशाल एक बड़ी कंपनी का टाइकून है, एलन मस्क हैं, और इन्होंने पचास हजार करोड़ रुपए भेजा हो और पचास हजार करोड़ रुपए अगर गलती से किसी के भी खाते में, किसी के भी खाते में मान लीजिए विशाल ने भेज, विशाल को पैसा भेजना था पचास हजार करोड़ रुपए इस खाते में, और गलती से उन्होंने क्या किया, फाइव टू फोर की जगह उन्होंने फाइव फोर टू डाल दिया, तो वो पैसा पचास हजार करोड़ रुपए दूसरे के खाते में पहुंच जाएगा और विशाल उस पैसे को कभी नहीं ले पाएंगे। क्यों नहीं ले पाएंगे? क्योंकि इंटरमीडिएट्स नहीं है, मध्यस्थ नहीं है। पहले बैंक मध्यस्थ होता था, बैंक को दोनों का पता था किसके पास है, कि कौन भेज रहा है और किसके पास जा रहा है। लेकिन यहां पर कोई भी मध्यस्थ नहीं है, और जब मध्यस्थ नहीं होगा तो रेगुलेशन करेंगे कैसे, कैसे किसी बात को रेगुलेट आप कर पाएंगे?
आपका जो पैसा गया है, तो मतलब कुल मिलाकर मैं आप सभी लोगों को यह बता देता हूं कि जो ट्रांजैक्शन होंगे वो इरिवर्सिबल इन नेचर होंगे। कभी भी लौट कर आपके पास अगर गलती हो गई तो वो आपके पास नहीं आ पाएंगे, ये जान लीजिएगा। Transaction are irreversible in nature. फिर ये सबसे बड़ी बात है कि इस पैसे का ज्यादातर उपयोग जो दुनिया में देखने को मिला है, used for illegal activities. Illegal activities का मतलब होता है इस पैसे का बहुत सारा गंदा यूज देखने को मिला है, जैसे जैसे वैश्यावृत्ति में देखने को मिल रहा है, प्रोस्टिट्यूशन के धंधे को मिल रहा है, जितने ड्रग्स के धंधे हैं उसमें देखने को मिल रहा है, जितने आर्म्स एंड एम्यूनिशन है धंधे उसमें देखने को मिल रहा है, इसमें पोर्नोग्राफी में जितना पैसा हम डाल सकते हैं ये इसमें मिल रहा है। तो इस तरह का पैसा जो ज्यादातर यूज हो रहा है, जो अभी डाटा उपलब्ध है कि इस तरह के पैसे इसको जहां तक लोग यूज करते हैं उनको ड्रग्स बहुत ज्यादा है, आर्म्स एंड एम्यूनिशन है, पोर्नोग्राफी है, वैश्यावृत्ति है, चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, इस तरह के उन इलीगल एक्टिविटीज में, जैसे इलीगल माइनिंग्स हैं, पता चला इलीगल वाइल्ड ट्रैफिकिंग्स हैं। मतलब इलीगल वाइल्ड ट्रैफिकिंग का मतलब है कि अगर आपको मान लीजिए मान लीजिए मैं कह रहा हूं कि आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की खाल मंगवानी है, तो पता चला कि पैसा कैसे भेजना है, तो पैसा जो है वो आपने क्या कर दिया, उसको क्रिप्टो करेंसी में भेज दिया और उसने आपको चीजें मुहैया करा दी। तो इस तरह से पाया गया कि इस पैसे का जो सबसे बड़ा यूज है वो यूज फॉर इलीगल एक्टिविटी हो सकता है। टेररिज्म के लिए पैसा जो है वो इस्तेमाल हो सकता है, चूंकि बैंक में खाता नहीं है, आसानी से आपके तक पहुंच सकता है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें यहां पर हो सकती हैं। अब जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है मैं अपनी पूरी क्लास को है वो मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूं। ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है मेरी पूरी क्लास को बताना चाहता हूं, ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज पे यूज होता है। इसमें कौन सी टेक्नोलॉजी यूज होती है, काम कैसे करता है, तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है। ब्लॉक का मतलब देखिए, ये एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है, ये एक ब्लॉक है। चेन का मतलब आप समझ रहे होंगे कि चेन मतलब एक दूसरे से जुड़ा होगा, एक दूसरे से जुड़ा होगा। ये पहला ब्लॉक होगा, ये दूसरा ब्लॉक होगा, ये तीसरा ब्लॉक होगा। मान लीजिए ए को बी ने पैसा भेजा, तो ये जो ए को बी ने पैसा भेजा ये पहले ब्लॉक में चला जाएगा। और मान लीजिए बी ने सी को भेजा, मान लीजिए बी ने सी को भेज रहा है पैसा, ए को बी ने भेजा, बी ने सी को भेजा, सी ने डी को भेजा, तो ये ए से बी, बी से सी, सी से डी, ये तुरंत क्या होंगे, ब्लॉकेज में ट्रांसफर होते चले जाएंगे। ए से बी का एक ब्लॉक में चला गया, बी से सी का एक ब्लॉक में चला गया और सी से डी का एक ब्लॉक में चला गया। तो इस तरह से यहां पर पैसा जो है वो ट्रांसफर होता है। यहां पर एक चीज याद रखिएगा, कभी भी डाटा मिटाया नहीं जा सकता है, कभी भी जो भी डाटा के ट्रांसफर हैं वो मिटाए नहीं जा सकते हैं। और इसी को लेकर कहा जा सकता है, मैं इस पे थोड़ा सा आप लोगों को टेक्निकलिटी बता देता हूं। जैसे ए से बी को गया तो बी के पास पैसा जब भी आएगा तो वो इसी ब्लॉक में, सेकंड ब्लॉक में जाएगा। मतलब बी ने अगर किसी को पैसा भेजेगा तो ए ने भेजा तो पहले ब्लॉक में रहेगा, बी ने किसी को भेजा होगा तो वो दूसरे ब्लॉक में होगा, और दूसरे ब्लॉक के डाटा को कभी भी हटाया नहीं जा सकता है। इसीलिए कई लोग कहते हैं कि जो सवाल उठता है कि इसको कैसे कोई मैनेज करेगा, तो ये कहा जाता है कि सब मैनेज करना इसको बहुत आसान इसलिए होगा क्योंकि कभी भी इसको मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता, कभी भी डाटास को डिलीट नहीं किया जा सकता है। ये इस तरह के एल्गोरिथम पे बना हुआ है या इस तरह का इसमें डाटा डिस्ट्रीब्यूटेड है कि किसी भी डाटा को हटाया नहीं जा सकता है, किसी भी डाटा को खरीद बेचा नहीं जा सकता है, किसी को खरीदा नहीं जा सकता है। इसके डाटा का खोने का डर नहीं है कि खो जाएगा, खत्म हो जाएगा। ये डाटा इस तरह से ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे कि हमेशा सस्टेन रहेंगे, इसलिए कहा जाता है कि इनको कहीं ना कहीं मैनेज करने की जरूरत है। बहुत आसान है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे, खाली आपको अपना पासवर्ड आपको याद होना चाहिए और कहीं ना कहीं इसके जो चोरी का डर, मतलब मतलब कहीं आपका हैकर्स इसको ना चुरा ले। बाकी इस तरह की जो करेंसीज हैं वो बड़ी सेफ हैं, इस तरह की जो करेंसीज हैं वो बहुत ज्यादा सेफ हैं। अब इसको लेके मैं थोड़ा सा दो चीजें आप लोगों को बता देता हूं, that is very important. इसमें इंपॉर्टेंट क्या है Pinky Mishra sir, can there be a possibility of a world having legal virtual currency? No doubtly, no doubtly. देखो पिंकी, जब हमने दुनिया शुरू की थी, मैं अपनी पूरी क्लास को बताना चाहता हूं, जब हमने दुनिया शुरू की थी तो हम कैसे थे? हम बार्टर सिस्टम पे थे। बार्टर सिस्टम का मतलब होता है कि हमने क्या किया, हमने एक सामान, जैसे तुम थी तो तुमने क्या किया, गेहूं उत्पादन किया है, और मैंने क्या किया तो मैंने चावल उत्पादन किया है, तो तुम तुमने गेहूं के बदले मुझको चावल दे दिया और मैंने चावल के बदले तुमको गेहूं दे दिया। तो दुनिया एक्सचेंज पे काम कर रही थी और उस एक्सचेंज से काम करते करते दुनिया कहां पहुंच गई है, दुनिया वर्चुअल करेंसी पे पहुंच गई है। तो इतने डेवलपमेंट को अगर हम 500 साल पहले अगर एज्यूम करती, मान लो पिंकी 500 साल पहले तुम ये सवाल मुझसे पूछती तो हो सकता है मेरा जवाब रहता नहीं, लेकिन 500 साल बाद दुनिया इतनी बदल चुकी है और मैंने, हम लोग चूंकि पढ़ाते हैं, तुम पढ़ती हो, हम लोग देख रहे हैं कि दुनिया कितनी तेजी से बदल रही है, तो हम इस बात की संभावना को कैसे नकार सकते हैं कि क्या यह संभव नहीं हो सकता कि virtual currency, no doubtly virtual currency दुनिया में हो सकती है। इसलिए हो सकती है क्योंकि दुनिया क्या हो रही है, दुनिया ग्लोबल होती जा रही है, ग्लोबल विलेज होती जा रही है, और अब करेंसीज को ढोना संभव नहीं होगा, इसलिए लोग वर्चुअल करेंसीज की तरफ बढ़ने की संभावना पूरी हो सकती है। तो इसमें मैंने तुम्हारे सवाल का जवाब दे दिया पिंकी मिश्रा। अब जरा मेरी सवाल को समझ लीजिए। देखिए मामला क्या है, मामला बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं समझेंगे तो आपको यह समझ में नहीं आएगा कि मामला क्या है। देखिएगा, दो तरह की चीजें होती हैं। कोई भी जो करेंसी दुनिया में पाई जाती है उसमें दो सवाल होता है, लीगल है कि इलीगल है, ठीक है। एक होता है लीगल और एक होता है इलीगल और एक होता है लीगल टेंडर। ये तीन टर्म होते हैं, टेंडर होते हैं। जैसे जो आपका रुपीज है, जो आपका रुपीज है वह कैसा है, वह लीगल भी है और वह लीगल टेंडर भी है, वह लीगल टेंडर भी है, लीगल टेंडर भी है। जैसे मैं आपको एकदम सिंपल सा एग्जांपल बताता हूं, मेरी पूरी क्लास बहुत ध्यान से सुनिएगा।
कई लोग इसमें हटते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, ये बड़ा अजीब सा लगता है। प्लीज़ थोड़ा सा मुझे अपना टाइम दीजिए, अगर आप अपना समय देंगे तो मैं नो डाउटली आप लोगों को समझा ले जाऊंगा। थोड़ा सा यहाँ इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा समझ लीजिएगा। जैसे रुपीज़ है, मान लो आ, मैं रूबी मिश्रा को कहता हूं कि रूबी मिश्रा गई आ, वो वॉशिंग मशीन खरीदने, वॉशिंग मशीन खरीदने रूबी मिश्रा गई हैं और वॉशिंग मशीन उन्होंने कहा कि वॉशिंग मशीन पैक कर दीजिए हमारे लिए। जब इन्होंने वॉशिंग मशीन को पैक करा लिया तो इन्होंने कहा कि ऐसा है कि एक काम करिए कि आ, मैं आपको मेरे रिलायंस का शेयर है, मेरा रिलायंस का शेयर है, आपका ये वॉशिंग मशीन कितने का हुआ? तो उन्होंने कहा बीस हजार का। तो रूबी मिश्रा ने कहा कि मेरे रिलायंस के शेयर हैं जो बीस हजार रुपए के हैं और आप इसको आज वर्तमान में जो वैल्यू उसकी बीस हजार रुपए है, आप एक काम करिए ये शेयर रख लीजिए, मैं आपके नाम ट्रांसफर कर दे रही हूं। तो क्या वो वॉशिंग मशीन वाला रूबी मिश्रा का शेयर ले लेगा? नहीं। क्यों क्यों नहीं लेगा? जबकि मूल्य तो बीस हजार रुपए, वॉशिंग मशीन का मूल्य बीस हजार रुपए है, रूबी मिश्रा के शेयर का भी मूल्य बीस हजार रुपए है, लेकिन क्या होगा, ये नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा? क्योंकि लीगल टेंडर नहीं है। भारत सरकार की नजरों में वो वैध मुद्रा नहीं है। भारत सरकार की नजरों में वैध मुद्रा वो है जिसमें वो कहता है कि मैं धारक को वादा करता हूं और उस वादा को आरबीआई क्या करता है, पुष्ट करता है, तो उसी को हम कहते हैं लीगल टेंडर होगा। लीगल टेंडर की अवधारणा मुझे लगता है मैंने क्लास को सब समझा दी है। आ, सर आज डिजिटल करेंसी की जरूरत है दुनिया को। तृप्ति पहले ये समझ तो लो कि लीगल टेंडर है क्या, लीगल है कि नहीं है। जैसे अभी पता है, अभी UPSC अगर पूछ ली गलती से कि क्रिप्टो करेंसी इज, उसने एक लाइन पूछ लिया, उसने कहा कि crypto currency is illegal in India, तो तुम स्टेटमेंट सही मानोगी कि गलत मानोगी? मैं पिंकी मिश्रा से पूछ रहा हूं, अभिषेक तिवारी से पूछ रहा हूं, सबसे पूछ रहा हूं। तृप्ति बेटा अगर पूछ लिया जो है UPSC ने कि लीगल है कि नहीं है, तो याद रखिएगा क्रिप्टो करेंसी भारत में लीगल है, लेकिन वो लीगल टेंडर नहीं है। ये अंतर होता है, लीगल है लेकिन लीगल टेंडर नहीं है। यही पहले मैं समझा लूं, उसके बाद जो सवाल पूछोगे वो मैं बता दूंगा, वो मैं बता दूंगा। यहां पर समझिएगा, लीगल है लेकिन लीगल टेंडर नहीं है। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूं? देखिए, आरबीआई का डिसीजन था क्रिप्टो करेंसी को लेकर 2018 में, मार्च 2018 में उसने एक डिसीजन लिया था। उसने कहा था कि जो भी सर्कुलर बैंक हैं उसको कोई भी सर्विस प्रोवाइड नहीं करेगा क्रिप्टो करेंसीज में। उसने ये बात डिसीजन में कही थी, एकदम क्लियर रहिएगा। Legal sir but not legal tender. हाँ लीगल है लेकिन लीगल टेंडर नहीं है। अब यही बात समझिएगा, आरबीआई ने कहा कि आरबीआई ने एक निर्णय दिया और उसने कहा कि क्रिप्टो करेंसी के रूप में कोई भी बैंक जो है वो स्वीकार नहीं करेगा ट्रेडिंग को, और उसने उसको इलीगल कहा और कहा कि लीगल टेंडर भी नहीं है, इलीगल है, सब कुछ खराब है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आता है और उस सुप्रीम कोर्ट के निर्णय में उन्होंने क्रिप्टो करेंसी का जो सर्कुलर है उसको जो इन्होंने निर्णय दिया था आरबीआई के, उसके निर्णय को पलट दिया और उन्होंने कहा कि ये virtual currencies were not banned in India. Virtual currency जो है वो भारत में बैंड नहीं है। भारत में वर्चुअल करेंसी को लेकर सकारात्मक माहौल है, वर्चुअल करेंसी होती है। भाई आप क्या करते हैं, आप किसी भी सामान को खरीदते हैं तो आप पैसे को भेजते हैं ना। देखिए एक होता है, जैसे मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूं, आपने दस रुपए का सामान खरीदा और दस रुपए दे दिए, और आपने देखा कि दस रुपए का सामान है और आपने उसको मोबाइल से दस रुपया भेज दिया, तो मोबाइल से दस रुपया क्या है, ये वर्चुअल करेंसी है। तो ये अगर वर्चुअल करेंसी है तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप इस आधार पे खारिज नहीं कर सकते हैं, वो भी एक वर्चुअल करेंसी है और आप इस आधार को लेकर खारिज नहीं कर सकते हैं। यहीं से क्या हुआ, क्रिप्टो करेंसी भारत में लीगल हो गया, भारत में लीगल हो गया है, लेकिन लीगल टेंडर नहीं है। आप किसी भी चीज को क्रिप्टो करेंसी में लीगल तो है कि क्रिप्टो करेंसीज चलिए भारत में लीगल आ गया, लीगली वर्चुअली करेंसीज के रूप में इसकी मान्यता को स्वीकार किया गया है, लेकिन अभी इसमें लेन देन नहीं हो रहा है। इसमें आप शेयर नहीं खरीद सकते हैं, इसमें आप कोई भी क्या है, पता चला कि आपने जमीन लिखवाई और जमीन लिखवाने के बाद उस जमीन की कीमत दस लाख है तो आपने बोला मैं क्रिप्टो करेंसी दे देता हूं, ऐसा संभव अभी नहीं है। तो कुल मिलाकर लीगल टेंडर के रूप में नहीं है। और आरबीआई को जब सुप्रीम कोर्ट ने चैलेंज किया था तो आरबीआई ने कोई स्ट्रांग एविडेंस भी नहीं पेश किया, उसने कोई स्ट्रांग एविडेंस नहीं पेश कर पाया कि कैसे जो है वर्चुअल करेंसीज को लेकर वो सोच रहा है। तो इसको लेकर अब जो कल भारत सरकार पे आ, मतलब भारत सरकार जो निर्णय ली है, जो भारत सरकार ने हिंदू के आर्टिकल में छापा है, उसमें सरकार ने कहा कि सरकार ने क्रिप्टो करेंसी पर कानून बनाने के लिए एक बयान दिया है कि भारत में क्रिप्टो करेंसीज का प्रचलन बढ़ रहा है। आप खुद सोच के देखिए कि एलन मस्क जैसा बड़ा व्यक्ति जो है वो खुद में क्रिप्टो करेंसीज रखने की बात कर रहा है। तो ऐसे में भारत को आने वाले कल के लिए, फ्यूचर के लिए तैयार होना है, और जब फ्यूचर के लिए तैयार होना है तो नो डाउटली आपको क्रिप्टो करेंसीज पे आपको अपने आप को अपडेट रखना पड़ेगा कि क्रिप्टो करेंसीज पे कैसे हम अपने आप को अपडेट रखें, और उसको लेकर कानून बनाने की बातचीत चल रही है। क्रिप्टो करेंसीज में देखा जाए तो आज तक आजकल बहुत क्रिप्टो करेंसीज हैं, चाहे बिटकॉइन है, चाहे लिब्रा है, चाहे जियो कॉइन है, इस तरह की तमाम जो है क्रिप्टो करेंसीज भारत में हैं। और कहीं ना कहीं जो लोग तर्क दे रहे हैं उन सभी लोगों ने कहा कि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जितनी कम, जितने भी कंपनीज हैं, जितने भी शोरूम आप जाएंगे, सब पॉइंट्स बांट रही हैं, सब पॉइंट्स बांट रही हैं। ये पॉइंट्स अपने आप में क्या हैं? इस पॉइंट्स को मान लीजिए रिलायंस ट्रेंड का पॉइंट है, तो ये ट्रेंड के पॉइंट को आप ऑल ओवर इंडिया कहीं पे भी यूज कर लीजिए। ये पॉइंट्स अपने आप में क्या है, तो ये भी अपने आप में एक वर्चुअल मनी है और कह सकते हैं कि हर कंपनी उस वर्चुअल मनी में काम कर रही है। तो भारत में इसको लीगलाइज टेंडर के रूप में कैसे यूज किया जाए, इसको कैसे इसके लिए नियम बनाया जाए, तो इन सभी चीजों पे विचार करने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि आने वाला फ्यूचर क्रिप्टो करेंसी का होने वाला है।
क्योंकि याद रखिएगा, क्योंकि अभी क्या है, अभी कागज को बनाने में पता चला कि फॉरेस्ट का मामला, एनवायरनमेंट का मामला, छापने का मामला, तो इन सभी चीजों से भारत सरकार बचना चाहती है, तो इन सारी चीजों को करना भी चाह रही है। तो ये हो गया क्रिप्टो करेंसी का मामला। सबसे बड़ी बात मैंने आपको बता दिया कि क्रिप्टो करेंसी वर्क कैसे करती है, तो मैंने आपको ब्लॉकचेन की तरह, ब्लॉकचेन पे वर्क करती है। याद रखिएगा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पीयर टू पीयर तकनीक इस्तेमाल होता है। पीयर टू पीयर तकनीक का मतलब होता है जैसे पिंकी मिश्रा ने भेजा तृप्ति पांडे को, तो सिर्फ पिंकी और तृप्ति इन्वॉल्व होंगी, दुनिया में और कोई भी इस मामले में इन्वॉल्व नहीं हो सकता है। पीयर टू पीयर मतलब या इनसे इन तक ही मामला होगा, बाकी कोई भी नहीं होगा। ये अपने आप में ट्रांजैक्शन का एक मैथमेटिक्स है जिसमें लेने वाला और देने वाला ही जान पाएगा, बाकी कोई नहीं उसमें शामिल हो पाता है। तो ये कुल मिलाकर मैंने बता दिया आपको। सबसे बड़ी चैलेंज भारत में क्या है क्रिप्टो करेंसी को लेके, नो डाउटली कर, जो चैलेंजेस हैं वो बड़े हैं। एक चैलेंज क्या है भाई, आरबीआई के पास कोई फ्रेमवर्क नहीं है, सेबी के पास कोई फ्रेमवर्क नहीं है, मतलब जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं भारत में उनके पास क्रिप्टो करेंसीज को लेकर न कोई फ्रेमवर्क है, न लीगल, न लीगल फ्रेमवर्क है और ना ही वो रेगुलेटरी संस्था के रूप में अभी जान रही हैं। क्रिप्टो करेंसीज का क्या बिहेवियर ऑफ पैटर्न है अभी इस पे भी है। कुछ लोग कहते हैं बहुत वोल्टाइल है, कुछ लोगों ने कहा कि पता चला आज पैसा लगाया और पता चला कि 5 लाख लगाया और कल वो जो है 1 लाख हो गया। कुछ लोगों ने कहा कि आज पैसा लगाया 5 लाख और कल जो है वो 15 लाख हो गया। तो इस तरह से वोल्टाइल इन नेचर है, तो क्या इस तरह के वोल्टाइल इन नेचर को हम कर सकते हैं? और भारत में कानूनी अनिश्चितता के बावजूद क्रिप्टो करेंसी के जो ग्राहक हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। ये कहा गया कल हिन्दू अखबार में कि crypto currencies have a growing client base in India despite having legal uncertainty. तो ऐसे में कहीं ना कहीं क्रिप्टो करेंसीज को लेकर भारत सरकार लगातार काम कर रही है। अब मैं सवालों को ले लेता हूं, जिसको भी जो सवाल पूछना है मुझसे पूछ ले, जिसको भी सवाल पूछना है। अभिषेक तिवारी समझ में आ गया? मैं पहले तो पूछना चाहता हूं कि आप लोगों को समझ में आया कि नहीं आया। बाकी बाकी लोगों से मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि आ, किसी को कोई सवाल हो तो मुझसे पूछ ले। <coughs> विशाल जायसवाल, नवीन कुमार सिंह, अभिषेक तिवारी, तृप्ति पांडे, कोई सवाल हो तो पूछो। तृप्ति पांडे कोई सवाल हो तो पूछो, अब पूछो। Sir geography concept based class कब रिस्टार्ट कीजिएगा प्लीज सर? अच्छा ठीक है तृप्ति, आ, आज शाम को 4 बजे क्लास है। मैं पूरी क्लास को बताना चाहता हूँ, चार बजे, चार बजे फाइनेंस कमीशन पे क्लास है, प्लीज उस क्लास को अटेंड कर लीजिएगा, प्लीज उस क्लास को अटेंड कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। बाकी मैं कर लूंगा। समझ गए सर? रूबी मिश्रा क्लियर है, मोनू यस सर समझ में आया। आ, बाकी आ, पिंकी मिश्रा जा चुकी हैं क्या? पिंकी मिश्रा जी जा चुकी हैं, ठीक है। देखिए जो भी लोग नए हैं, मैं पता है मेरे लिए सभी छात्रों का बेहद सम्मान है, जितने भी मेरे छात्र हैं उन सभी लोगों का सम्मान है। आप सभी लोगों से एक विनम्र निवेदन ये है ये देखिए क्लास अचानक से आप आएंगे और ये ज़रूरी नहीं है कि आपको समझ में आएगा। आपको कम से कम आप मुझे अपना पाँच या दस दिन दे दीजिए। आप उम्मीद मानिए कि पाँच दस दिन देने के बाद आपको ये ज़रूर लगेगा कि क्लास में बहुत सार्थक बहस होती है। और ये सार्थक बहस ऐसा नहीं है कि खाली प्री के उद्देश्य से है, ये सार्थक बहस मेंस के भी उद्देश्य से होती है। खाली प्री फाइंडिंग आउट्स मैं नहीं करता हूं, मेंस के रूप में भी भाई मैंने चैलेंजेस पे बात की, मैंने क्रिप्टो करेंसी वर्क कैसे करती है इस पे बात की, उसके प्रॉफिट पे बात की, इसके नॉन प्रॉफिट पे बात की। तो मैंने क्रिप्टो करेंसी को लेके आरबीआई के चैलेंजेस क्या हैं, आरबीआई कैसे देख रही है, लीगल है कि नहीं है, इलीगल कैसे है, तो इन सारी चीज़ों पे तो मतलब होलसम बातें हम लोग करते हैं। तो मैंने आपके लिए कर दिया, ठीक है। पिंकी मिश्रा हैं, पिंकी अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझसे पूछ लो। पिंकी जी अब क्लास में प्रेजेंट रहिएगा। सर क्रिप्टो करेंसी किसी कैसे बनाना होता है, किस मटेरियल से? नवीन कुमार साहब इसीलिए कहता हूं समय से आया करिए। क्रिप्टो करेंसी एल्गोरिथम होता है, एल्गोरिथम होता है, इसको बनाया नहीं जाता। ये एक मैथमेटिकल एल्गोरिथम्स होता है और इसी मैथमेटिकल एल्गोरिथम्स पे वो बनता है, वो बना हुआ है। वो किसी मटेरियल का नहीं होता है, वो गणित के नियमों के आधार पर बनाया गया होता है, वो किसी भी उस पर नहीं मतलब होता है। ऐसा नहीं होता कि उसको किसी ने कहा गया। एक नाम है, जैसे मैं आप लोगों को बताता हूं, एग्जाम्पल सतोशी नाकोवामा का नाम है, नाकोमोता का नाम है। ये माना जाता है कि इन्होंने दुनिया में इसको शुरू किया था, इन्होंने दुनिया में इसको शुरू किया था। जी सर, ग्राहक बे, बेहद सर जूम एप्लीकेशन पर भी क्लास लगा सकते हैं सर, क्रिप्टो करेंसी की, ठीक है। कुल मिलाकर ये है, मैं आप सभी लोगों से उम्मीद करता हूं। देखिए पिंकी मिश्रा साहब से मैं बता देना चाहता हूं कि देखिए मेरी क्लास एक मैंने फाइनेंस कमीशन पे क्लास ले रखी है। अगर जिसको भी शाम को चार बजे क्लास में आना है तो वो मेरी फाइनेंस कमीशन की क्लास पहले से देख के आएगा, क्योंकि अगर उसको उस क्लास नहीं समझ में आई होगी। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो फाइनेंस कमीशन है वो अब तक क्या था, वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म पे काम कर रहा था, और अब वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म से निकल कर किस पे जा रहा है, तो अब कोऑपरेटिव फेडरलिज्म से निकल कर कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म पे जा रहा है। तो क्यों वो जा रहा है, क्या कारण है, कि किन आधार पे मैं कह सकता हूं कि what are the basis of that कि कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म है, तो इन पे हम लोग चर्चा करेंगे और लोकल बॉडीज पे चर्चा करेंगे। तो ठीक है, इस आज के लिए इतना ही। आप सभी लोगों को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। रूबी मिश्रा, आरती यादव बेटा तुम बनी रहती हो, बहुत अच्छा है, ठीक है। आज के लिए ढेर सारी। सर ये करेंसी किसने स्टार्ट किया बेटा? ये देखो डिजिटल करेंसी या जो आ, ये क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहा हूं, ऐसा माना जाता है कि सातोशी नाकोआमा ने स्टार्ट किया है, लेकिन बेटा ये भगवान की तरह है, ना आदि है ना अंत है, इसका कोई नहीं खुदा है, कोई नहीं जानता दुनिया में कौन किस इसका मालिक कौन है, ये कोई नहीं जानता है। लेकिन अगर तब भी सर्च करने की कोशिश करोगे गूगल पे तो सतोशी नाकोमाता का नाम आएगा। लेकिन ये कौन है, किस राष्ट्र के हैं, कैसे दिखते हैं, गोरे हैं कि सांवले हैं कि काले हैं कि ऊंचे हैं कि नीचे हैं, लड़का है कि लड़की हैं कि थर्ड जेंडर हैं, किसी को कुछ भी नहीं पता है। तो इसलिए बेटा इस तरह का सवाल UPSC घबराना मत, पूछेगा नहीं।
आज के लिए आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। धन्यवाद आप सभी लोगों को। उम्मीद करता हूं अगर ये क्लास पसंद आई होगी तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे, और अगर नहीं आई होगी तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख भी देंगे कि सर अच्छा नहीं लगा मुझको। आज के लिए सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद।